हेलो एवरीवन, चलिए अब हमारे अगले टॉपिक पे आते हैं और तीन टॉपिक हमने कवर कर लिए हैं। लॉग, लॉग के बाद हम लोगों ने कवर किया क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक के बाद प्रोग्रेशन। अब प्रोग्रेशन के बाद अगला टॉपिक होता है determinant and matrices. Class start करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपसे डिस्कस करूंगा, फिर आपके जो क्वेश्चन है वो क्लास एंड में, जैसे कि आप हर बार करते हो कि ड्यूरिंग क्लास केवल आंसर दीजिए, और थोड़ा सा चेंज करेंगे आज हम। आज हम थ्योरी पढ़ने के बाद प्रीवियस ईयर के जिस तरह जो क्वेश्चन आए वो और सिमिलर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आप सभी बच्चों को एक बात और बोलूंगा कि अगर आप लोगों ने अब तक फॉर्म नहीं भरा तो भर दीजिए, और साइट अगर रुक रही है या हैंग हो रही है तो वेट करिएगा, परेशान मत होइए। इस मैजिकल टेस्ट में आप लोग ऑलरेडी दो टेस्ट दे चुके हैं, उन पेपर्स को अच्छे से अगर किसी ने अभी भी नहीं दिया तो दीजिए। कंप्यूटर सेक्शन अलग ऐड कर दिया है, और अभी आने वाले दिनों में मैजिकल कोर्स में कुछ स्पेशल क्लासेस भी आपको मिलेंगी। तो आप लोग अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से करिए, और क्वेश्चन ये मत करिए कि क्या होगा मैजिकल कोर्स से सिलेक्शन होगा कि नहीं, क्योंकि सिलेक्शन होगा कि नहीं ये मैजिकल कोर्स नहीं, आपकी मेहनत डिसाइड करेगी। तो इस कोर्स का मैजिक जब ही है जब आप मेहनत करें और जो जो छोटी छोटी बातें बताऊं उसको आप फॉलो करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्पीड नहीं बन रही तो स्पीड कैसे बनेगी शिवम अभी बताता हूं, और सारे क्वेश्चन जो आपके हैं वो सब डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अभी हम बात करते हैं कि हमने ALGEBRA में इंडाइसेस लॉगरिथम करा है, लीनियर क्वाड्रेटिक कर लिया, प्रोग्रेशन कर लिया, अब डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स करेंगे। कल मैं जो क्लास कर रहा हूं प्लान थोड़ा, क्योंकि इस अब इसके बाद सेट, परमुटेशन और प्रोबेबिलिटी ये तीन टॉपिक भी करना है, पर बीच बीच में मैंने बोला था कि मैं कुछ सेक्शन एलआर के भी लूंगा। तो मेरा प्लान है कि कल मैं आपके साथ एलआर का एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है ब्लड रिलेशन, जिसमें अक्सर बच्चों को डाउट आते हैं और हमेशा ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, कई बार पजल्स भी आती है, टू थ्री फोर क्वेश्चन तक आ सकते हैं, तो मैं आपको ये पढ़ाऊंगा। और याद रखिए एलआर को कैसे करना है, पजल्स को कैसे सॉल्व करना है, ये भी बताऊंगा। तो अभी सर्टिफिकेट वगैरह को लेके भी बात करता हूं। तो ये आपका टॉपिक होने वाला है, तो आप लोग इसको, इसमें मैं हमेशा वो टॉपिक पहले लूंगा जिसमें अक्सर कंफ्यूजन होता है, तो ये टॉपिक सबसे ज्यादा कंफ्यूजन वाला है, तो हम बीच में कुछ एलआर के टॉपिक भी करते चलेंगे। और आप में से कोई भी बच्चा अभी भी अगर मैजिकल के टेस्ट नहीं दिए हैं तो तुरंत टेस्ट दीजिएगा, ये ध्यान रखिए। तो अब हमारी बात आती है अगले टॉपिक की। इसके बाद हमारा नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हम करेंगे सेट थ्योरी, फिर स्टार्ट करेंगे permutation and combination and then probability. इसके अलावा जो आपने संडे टेस्ट दिया है उसके मैथ्स और एलआर सेक्शन का भी आपको एनालिसिस मिलेगा और वो ऐप पर ही मिलेगा। तो उस ऐप पर आप जब एनालिसिस देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपसे कहां पर क्या-क्या मिस्टेक हुई है और उनको कैसे दूर करना है, क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच कैसे डेवलप करना है।
मॉक की एनालिसिस बेटा मैंने एक एनालिसिस क्लास ली थी, उसमें बताया था छोटी छोटी कंप्यूटर को 10 मिनट में ही करना, नहीं हो रहा है जितना हो रहा है 10 मिनट में करिए, क्योंकि कंप्यूटर सेक्शन को कंप्यूटर सेक्शन को अगर आप सपोज 10 मिनट से ज्यादा दे रहे हैं तो इससे तो ज्यादा अच्छा मैं कहूंगा मैथ्स को दे दें। मैथ्स को 5 मिनट दे के आप साठ पांच क्वेश्चन करके 60 नंबर ला सकते हैं। इसलिए कंप्यूटर सेक्शन को 10 मिनट में ही करना है। पहले 10 मिनट में जितने हो करो, बाद में एनालिसिस के थ्रू समझो कि क्या कर सकते हैं। कंप्यूटर के अभी धीरे धीरे टेस्ट काफी सारे बढ़ेंगे। टेस्ट पेपर एनालिसिस की एक क्लास में ले चुका हूं, अगली क्लास आपकी या तो फ्राइडे या सैटरडे में ऐप पर ही मिलेगी आपको, वो आप देखिएगा, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, या हो सकता है नेक्स्ट वीक में मिले, क्योंकि कुछ बच्चों ने बोला था सर थोड़ा Syllabus कवर हो जाए जब एनालिसिस देंगे तो अच्छा रहेगा। पर जिन बच्चों ने पेपर पूरा कर लिया है वो एनालिसिस को टॉपिक वाइज कवर करें, जिससे कि प्रॉब्लम कम हो। अब बात करते हैं आप लोगों के जो क्वेश्चन हैं स्पीड वगैरह। देखिए स्पीड हमेशा नॉलेज के साथ आएगी, और अभी मैं जो ये सेक्शन ले रहा हूं इसमें आपको थियरी के साथ साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डिस्कस करते चलेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिटर्मिनेंट एंड Matrices. तो डिटर्मिनेंट Matrices काफी हद तक आपको आता है। एवरी ईयर अगर हम देखें तो अक्सर या तो एक क्वेश्चन या कभी-कभी दो क्वेश्चन आ जाते हैं। डिटर्मिनेंट का कभी आता है, कभी मैट्रिक्स का आता है, और कभी-कभी दोनों भी आ सकते हैं। यानी और जो क्वेश्चन अब तक आए काफी सिंपल आए, थोड़ी सी Matrices की प्रॉपर्टी में कंफ्यूजन होता है, वो मैं आपको रिवाइज जरूर करवाऊंगा। डिटर्मिनेंट क्या होता है वो आप लोगों को पता है, फिर भी एक बार हम छोटे-छोटे रिवीजन करते चलेंगे तो हमारे लिए अच्छा होगा। डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स हम पढ़ते हैं इक्वेशन सॉल्विंग के लिए। तो अगर टू इंटू टू का डिटर्मिनेंट है तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, A D minus B C, और थ्री इंटू थ्री का डिटर्मिनेंट है तो इस सिंपल फर्स्ट एलिमेंट इंटू इसका सब डिटर्मिनेंट, माइनर, कोफैक्टर्स, ये सब आपको आना चाहिए, ऑपरेशंस आने चाहिए, बस पहला पॉजिटिव फिर निगेटिव। तो बी वन के साथ क्या क्या आएगा, ए टू ए थ्री, ये आपको आई थिंक आता होगा। देखिए क्योंकि रिवीजन क्लासेस हैं थोड़ा तो एक्सपेक्ट करूंगा कि आपको आना चाहिए। और सी वन की बात करूं तो A two B two and A three B three. अब बात करते हैं सबसे पहले प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट की। अभी सभी लेने वाले हैं क्लास, चिंता मत करिए, अभी जरा यहां पर ध्यान दीजिए। और 24 वाले बच्चों को बोलूंगा कि डिटेल में जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए। चलिए तो प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट की बात करें तो प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट में नंबर वन प्रॉपर्टी है कि डिटर्मिनेंट में हम किसी भी रो और कॉलम को, मतलब रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दें तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, अगर ऐसा दिया है तो इसको अगर हम इंटरचेंज कर दें like this, A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, तो अगर ये डेल्टा और ये मान लो डेल्टा डैश है तो दोनों की न्यूमेरिकल वैल्यू सेम रहती है। तो प्रॉपर्टी नंबर वन जो है वो ये बताती है कि डिटर्मिनेंट में रो या कॉलम को इंटरचेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, value of determinant will be same. फिर सेकंड बात करते हैं, और एक ही एक मैसेज मत करते रहा करो आप लोग। Chandan Kumar, yes, delta equal to delta dash. Second property, अगर किसी भी दो रो या कॉलम को अगर हम इंटरचेंज करें, किसी भी दो रो या कॉलम को इंटरचेंज करें तो डिटर्मिनेंट की न्यूमेरिकल वैल्यू सेम रहती है, केवल साइन चेंज हो जाता है। ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टी है, बस आप ध्यान रखिएगा कि delta equal to minus delta dash, यानी अगर डेल्टा पहले टेन है तो अब डेल्टा डैश माइनस टेन हो जाएगा। यानी if any two row और column interchange then the value of determinant will be, numerical value of determinant will be same but sign will be change. अभी आपके क्वेश्चन पे बात करता हूं, पहले जो पढ़ा रहा हूं वो पढ़ लीजिए, नहीं तो ये भी हाथ धो बैठोगे। यही दिक्कत होती है यूट्यूब के साथ कि पढ़ते कम है, क्वेश्चन ज्यादा पूछते रहते हैं। And next most important property, if any two row और column are identical और proportional then value of determinant will be zero. ये प्रॉपर्टी बहुत यूजफुल है कि डिटर्मिनेंट में किसी भी रो या कॉलम में, डिटर्मिनेंट में किसी भी रो या कॉलम में, सॉरी डिटर्मिनेंट के किसी भी टू रो या कॉलम के एलिमेंट सेम हो या प्रोपोर्शनल हो तो value of determinant will be zero. इसका मतलब ये देखिए, जैसे अगर कभी दिया two three four one five six two three four, अब ये दो कॉलम कैसे हैं, आइडेंटिकल हैं, बिना सॉल्व करे बोल सकते हो जीरो। या सपोज आपके पास दो रो ऐसी दिए one three five seven nine four three nine fifteen, ये इसकी थ्री टाइम है, प्रोपोर्शनल कहलाएगी, तो value of determinant will be zero. Clear बात? चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं। अगर डिटर्मिनेंट में कोई भी दो एलिमेंट ऐड हो रहा हो, A one plus B one, A two plus B two, A three plus B three, और मान लीजिए C one C two C three, D one D two D three, तो इन्हें हम सेपरेट डिटर्मिनेंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। A one A two A three, C one C two C three, D one D two D three.
plus B one B two B three. एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी में डिटर्मिनेंट की एक आती है, और वो प्रॉपर्टी है कि डिटर्मिनेंट में किसी भी दो रो या कॉलम को आप ऐड भी कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, कांस्टेंट मल्टीप्लाई ऐड भी कर सकते हैं, कांस्टेंट मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, यानी रो ऑपरेशन लगा सकते हैं या कॉलम ऑपरेशंस लगा सकते हैं, रो ऑपरेशंस लगा सकते हैं या कॉलम ऑपरेशंस लगा सकते हैं। Okay, and constant scalar multiplication आपको पता होगा कि किसी भी एक रो में या तो हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं या डिवाइड। अब मैं आपके साथ कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, मैट्रिक्स पर थोड़ी देर में आते हैं, जो डिटर्मिनेंट के आए हुए क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करते हैं। ये आपके पहले तो एक्चुअल एग्जाम वाले क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, फिर सिमिलर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलिए आप लोग इसका आंसर निकालिए जल्दी। निमसेट का न्यू बैच बेटा अब अप्रैल में स्टार्ट होगा। आप लोगों के जो क्वेश्चन है आईजीटी, बेटा कोई भी एग्जाम कैसे होगा जब तक सीयूटी का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। देखिए क्या होता है, अब यही दिक्कत होती है, मैं पढ़ाना चालू करता हूं और आप लोग इधर उधर के क्वेश्चन। सीयूटी का जब नोटिफिकेशन आएगा तो इंदिरा गांधी वुमेन्स कॉलेज इसके अंदर है या नहीं है, ये जब ही डिसाइड होगा, या डीयू इसके अंदर है या नहीं है, ये भी जब ही डिसाइड होगा। तो आप लोग कभी-कभी है ना बिना पढ़ाई के सोचते हो कि एग्जाम देने से सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैंने आपको बोला कि आप क्लास एंड में मुझसे क्वेश्चन पूछिए, और अभी ड्यूरिंग क्लास, अब जैसे मैं आपको थ्योरी मैट्रिक्स की थ्योरी में हमेशा दिक्कत होती है, तो मैट्रिक्स की थ्योरी जरूर हम रिवाइज करेंगे। डिटर्मिनेंट लगभग सबको आता है, इसलिए मैंने उसको ज्यादा टाइम नहीं दिया। अब पर डिटर्मिनेंट के जो क्वेश्चन आए, देखिए क्या क्वेश्चन है, जैसे X Y Z are real distinct number and X Y Z X square Y square Z square two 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 plus. अब अगर इस क्वेश्चन को कोई बच्चा थोड़ा भी कंसेप्ट बनाए रखता है तो इसको हम दो अलग अलग डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख सकते हैं, एक ये और एक ये वाला। इसका मतलब अब इस रो से x, इससे y और इससे z कॉमन लें और इससे 2, तो x y z plus two into determinant equal to zero. आपसे पूछा x y z क्या होगा, तो आप लिखोगे माइनस टू। अब मैं स्टेप के साथ बताता हूं कि क्या क्वेश्चन था, देखिएगा। सबसे पहले x y z X square Y square Z square two two two. आपने इसको सेपरेट लिख लिया जो अभी मैंने प्रॉपर्टी बताई थी। फिर X Y Z, X square Y square Z square, X cube Y cube Z cube, this should be zero. इससे टू कॉमन लिया तो एक्स वाई जेड, अब इतना लिखोगे तो ही आपका टाइम चला जाता है, यही चीजें आपको सीखनी। प्लस यहां से एक्स, इससे वाई और इससे जेड कॉमन लिया तो one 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 X Y Z, X square Y square Z square. अब क्या है, ये दो डिटर्मिनेंट सेम होंगे, अभी इंटरचेंजिंग कॉलम करेंगे तो, तो ये कॉमन आने पर आप बोल सकते हो X Y Z plus two equal to zero, यानी X Y Z equal to minus of two, right. Next question, आप में से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने माइनस टू ही दिया answer, this is the right answer. Chandan, अभी मैं आपको क्या करना, आप मेरे पास आ जाइए, मैं बता देता हूं। उल्टे पुल्टे क्वेश्चन पूछने का भी कोई मतलब है? अभी मैं पढ़ा रहा हूं तो पढ़ाई कर लो। ये क्वेश्चन करिए पहले, देखिए ये भी आपके एग्जाम में आया है। A plus B plus C equal to pi, then the value of determinant. Eligibility को लेके बेटा आपका जो क्वेश्चन है अभी उस पर बात करता हूं मैं क्लास एंड में, अभी आप पढ़ाई करिए। Eligibility को लेके जो आपका कंफ्यूजन है उस पर अभी बात करता हूं। अब देखिए ये जो एक क्वेश्चन है प्रॉपर्टी पे बेस्ड है। सबसे पहले तो A plus B plus C pi दिया है और साइन पाई जीरो होता है तो zero sine B cos C minus sine B zero tan A, A plus B को ये यहां पे गलत टाइप हो गया टेन ए, नहीं यहां पर कुछ गड़बड़ टाइप हुआ है ये मुझे लगता है, क्योंकि ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है यहां पर। अच्छा हाँ ठीक है ठीक है। अच्छा ए प्लस बी को आप लिख सकते हो कॉस ए प्लस बी को देखिए क्या लिख सकते हो, पाई माइनस सी और cos 180 minus theta minus cos theta, ये माइनस टेन है, ये जीरो। ये कहलाता है skew symmetric matrix. Skew symmetric matrix अभी मैट्रिक्स पढ़ोगे तो सीखोगे जिसके डायगोनल एलिमेंट जीरो होते हैं और non diagonal element opposite sign के होते हैं, right. Non diagonal element opposite sign के होते हैं और इस तरह के ऑड ऑर्डर का डिटर्मिनेंट हमेशा जीरो होता है। ये प्रॉपर्टी पे बेस्ड है, जो अभी हम थोड़ी देर में मैट्रिक्स पे जब आएंगे तो मैट्रिक्स में मैं आपको प्रॉपर्टी रिवाइज करवाऊंगा। तो अभी तक जो पिछले 10-12 सालों में डिटर्मिनेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आए वो हम डिस्कस करते हैं।
Determinant of skew symmetric matrix is zero. Madhu आपके क्वेश्चन का आंसर एंड में दूंगा, क्लास एंड में। क्लास एंड में बात करता हूं क्या इशू आ रहा है बेटा, मैं आपको अपनी टेक्निकल टीम का नंबर दे दूंगा, वो बता देंगे। तो determinant of skew symmetric matrix of odd order zero and even order is perfect square. जैसे कभी मान लो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है, जैसे जीरो जीरो टू माइनस टू, इसका रिजल्ट देखो, अगर कभी भी इसका डिटर्मिनेंट निकालोगे तो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। पर ऑड ऑर्डर का है like zero zero zero, five minus five, minus six six, seven minus seven, ये अपोजिट साइन के हों और डायगोनल एलिमेंट जीरो हो, इसे बोलते हैं स्क्यू सिमेट्रिक। ऑर्डर अगर ऑड है तो आंसर विल बी जीरो, राइट। अब आप ध्यान दीजिए कि जैसे ये क्वेश्चन जो आया था वो भी हम यूं करेंगे, ये भी प्रॉपर्टी पे बेस्ड था, ये भी प्रॉपर्टी पे बेस्ड था। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्यूब रूट ऑफ यूनिटी पे बेस्ड है। कॉम्प्लेक्स नंबर का एक बेसिक आना जरूरी है जिससे कि आप ये क्वेश्चन कर पाए। करिए अगला क्वेश्चन। मधु आपके क्वेश्चन का जवाब मैंने बोला ना बेटा क्लास एंड में दूंगा। ओके बेटा, कंप्यूटर सेक्शन का एनालिसिस मिल जाएगा आपको। Omega is a cube root of unity. और याद रखिए ऐप पर आपको टेस्ट देना है और टेस्ट पेपर के एनालिसिस आपको ऐप पर मिलेंगे। जैसे अभी टेस्ट वन का हो चुका है, टेस्ट टू का आपको मिलेगा अभी। Omega is a cube root of unity, then find the value of one plus omega, omega square minus omega. अब याद रखिए बेटा इसको करना है तो one plus omega plus omega square होता है जीरो। तो जैसे वन प्लस ओमेगा को लिख सकते हो माइनस ओमेगा स्क्वायर। अक्सर बच्चे इसका आंसर जीरो लगा देते हैं, अच्छा ऑप्शन जीरो नहीं है, नहीं तो ये मिस्टेक हो सकती थी। बाई चांस अगर जीरो एक ऑप्शन होता तो लोग गेसिंग में जीरो लगा देते हैं। इसको करिए solve. One plus omega plus omega square zero, one plus omega equal to minus omega square, one plus omega square equal to minus omega और omega plus omega square equal to minus one. तो जैसे इसको लिख सकते हो आप minus omega square इसको लिख सकते हो माइनस ओमेगा, इसको लिख सकते हो minus one, omega square omega omega minus omega minus omega square minus omega square. Solve करके बताइए क्या आ रहा है रिजल्ट। और याद रखिए ओमेगा क्यूब होता है one, omega power four omega, omega power five omega square, omega power six फिर से omega one, omega power three n होता है one, omega power three n plus one होता है omega, omega power three n plus two होता है ओमेगा स्क्वायर। देखिए महाराष्ट्र सीईटी की टेस्ट सीरीज को लेकर अभी बात करता हूं। अभी बेटा आप लोग पूरा ध्यान क्वेश्चन पे करिए, सभी बच्चे पूरा फोकस इस पे करिए कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। देखिए क्या आ रहा है आंसर, बोलिए क्या आ रहा है? D. Okay, most of the student D लिख रहे हैं, D is a right answer, बिल्कुल सही है। देखिए इसको करते वक्त आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जैसे आपने माइनस ओमेगा, आप चाहो तो ये माइनस और ये माइनस कॉमन ले लो तो ये पूरा प्लस हो जाएगा, तो एक माइनस की उलझन खत्म हो जाएगी। अब देखिए क्या होगा, omega square, omega cube one minus one zero plus, या ओ, चलो माइनस ओमेगा स्क्वायर, बोलो omega square minus omega cube, ठीक, यहाँ पे प्लस ले लीजिए, प्लस ओमेगा के साथ करोगे तो ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा, ये देखो बेटा जीरो। अच्छा यहाँ पर ये हो जाएगा omega power four minus omega square, क्योंकि ये वन हो जाएगा, plus omega cube minus omega square, right. अब ओमेगा पावर फोर कितना होता है, ओमेगा, फिर कितना आ गया, ये हो गया ओमेगा क्यूब मतलब वन, और ये हो गया बेटा minus two omega square, one plus omega minus omega square और minus two omega square, this is minus three omega square. ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए, किसी टॉपिक को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उस लेवल तक की पढ़ाई करिए, क्योंकि अभी टाइम कम है, बहुत एडवांस पढ़ के अभी इतना फायदा नहीं होगा। छोटी छोटी चीजें मैं अभी जो आपके कोर्स के साथ बताऊंगा उसको ध्यान रखते चलो। नेक्स्ट, अब इक्वेशन सॉल्यूशन कैसे करते हैं उस पर आता हूं, ये आप करिए क्वेश्चन, फिर मैं आपको कंसेप्ट बताता हूं। आप हेडिंग डाल भी दो, solution of linear equation, heading डालिए solution of linear equation.
लीनियर इक्वेशन कभी भी दी हो तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं यूजिंग डिटर्मिनेंट मेथड। ये एप्लीकेशन ऑफ डिटर्मिनेंट है, मैट्रिक्स में भी यही यूज करिए। यदि आपको इक्वेशन दी हुई है तो सबसे पहले आपको निकालना होता है डेल्टा। डेल्टा मतलब फर्स्ट इक्वेशन के कोफिशिएंट फर्स्ट रो में, सेकंड इक्वेशन के कोफिशिएंट सेकंड रो में, थर्ड इक्वेशन के कोफिशिएंट थर्ड रो में। आपको डेल्टा फाइंड करना है। देखिए डेल्टा क्या आ रहा है, जल्दी चेक चेक करके बताइए। सोहेल खान, गैप से कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी बच्चा निमसेट का एग्जाम दे सकता है, पर आपका जो क्वेश्चन है वो क्लास एंड में डिस्कस करता हूं, अभी पढ़ाई करिए। गैप से अगर आप एनआईटी जैसे कॉलेज से, अच्छे कॉलेज से एमसीए करेंगे तो गैप का इफेक्ट आएगा नहीं, प्राइवेट कॉलेज में जरूर आपको दिक्कत आएगी। अब दो चीजें होती हैं, देखिए डेल्टा की वैल्यू या तो जीरो आती है या नॉट जीरो। अगर नॉट जीरो आए तो इसको हम बोलते हैं delta not equal to zero, तो हम इसको बोलते हैं यूनिक सॉल्यूशन या कंसिस्टेंस विथ यूनिक सॉल्यूशन। और मान लीजिए डेल्टा जीरो आए तो हमें दो केसेस मिलते हैं, एक मिलता है नो सॉल्यूशन का, अभी मैं थ्योरी बता रहा हूं, इसको इनकंसिस्टेंस भी बोलते हैं, और एक मिलता है इनफाइनाइट सॉल्यूशन का, इसको कंसिस्टेंस भी बोलते हैं। अब ये पता कैसे चलता है? तो डेल्टा जीरो आने के केस में आपको क्या करना होता है बेटा, कि डेल्टा जीरो आया तो आपको निकालना होता है डेल एक्स। डेल एक्स में एक्स वाले कॉलम को छोड़ के कांस्टेंट लेते हैं, डेल वाई और डेल जेड। अगर इसमें से एक भी नॉन जीरो हुआ, एक भी, तो कहलाता है नो सॉल्यूशन, और अगर ऑल जीरो हो जाए तो कहलाते हैं इनफाइनाइट सॉल्यूशन। मैट्रिक्स में मेथड लॉन्ग होता है, तो आप जब भी क्वेश्चन आए, या अक्सर आ जाता है क्वेश्चन, तो आप डिटर्मिनेंट के मेथड से ही करिए, आपका टाइम भी बचेगा और एक्यूरेसी भी मेंटेन रहेगी। तो बताइए डेल्टा क्या आ रहा है? डेल्टा जीरो आ रहा है, ठीक है। अब आपने बोला कि डेल्टा जीरो, अच्छा है कि क्वेश्चन में डेल्टा जीरो है तो आप समझ पाओगे three into eight minus three plus seven into two minus four plus one into three minus four. ये किया तो ये मिला आपको फाइव, और फाइव थ्री जा हो गया फिफ्टीन, यहाँ मिला माइनस टू तो माइनस फोर्टीन, यहाँ मिला माइनस वन। देखिए डेल्टा जीरो आ रहा है, डेल्टा जैसे ही जीरो आए तो यूनिक सॉल्यूशन को कट कर दीजिए।
अब निकालिए डेल्टा एक्स। डेल्टा एक्स में क्या करिए कि एक्स कॉलम को डिलीट कर दीजिए और कांस्टेंट ले लीजिए, कोई भी एक चीज निकाल सकते हो, two three thirteen seven two three one one four. अब देखिए इसकी वैल्यू क्या आ रही है। अगर डेल्टा एक्स भी जीरो आ रहा है तो बिल्कुल चांसेस है इस बात के, एक ही से कंक्लूजन दे सकते हैं, तो ऑल आर जीरो, तो आप बोलोगे infinitely many solution. No solution कब आता? जब डेल्टा नॉट जीरो होता। नहीं बेटा बी नहीं होगा इसका आंसर, बी नहीं होगा। जो लोग बी और डी लिख रहे हैं गलत लिख रहे हैं, नो सॉल्यूशन नहीं होगा। लाइव क्लासेस ऐप पर भी शो होंगी। हाँ ट्रिविया नॉट ट्रिविया भी बता रहा हूं, अब ये रिवाइज किया तो पूरा। अब मैं क्या कर रहा हूं सुनिए, क्वेश्चन के साथ आपको थियरी रिवाइज करवाऊंगा और कंसेप्ट बताऊंगा। तो सबसे पहले सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन जब भी बोले तो आपको करना यह है कि डिटर्मिनेंट से सॉल्व करें, डेल्टा निकालिए। अगर डेल्टा जीरो आ रहा है, नॉन जीरो आ रहा है, याद रखना डेल्टा नॉन जीरो आता तो हम आंसर देते हैं यूनिक सॉल्यूशन। डेल्टा अगर जीरो है तो हमें फिर डेल्टा एक्स चेक करना है या डेल्टा वाई या डेल्टा जेड। अगर ये जीरो आ रहा है तो इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन, और नॉन जीरो आ रहा है तो नो सॉल्यूशन होगा। इसका कोई मतलब नहीं, एग्जैक्टली थ्री नहीं होता कुछ भी। ठीक, ये इक्वेशन को सॉल्यूशन करने का तरीका है। अब आपको अगर समझ में आ गया होगा तो मैं एक क्वेश्चन और देता हूं, आप मुझे उससे बताइएगा। लिखिए x plus two y plus three equal to four, two x minus three y plus four equal to one, x minus three y, वो x minus फोर वाई, ये z है, थ्री जेड, ये four z, x minus four y plus two z equal to five. देखना है कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन कैसे होगा। ये अक्सर पूछे जाने वाला टाइप में से एक टाइप है। अभी इन क्लासेस में मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीजों को कवर कर रहा हूं क्योंकि टाइम कम है। कम टाइम में आप कैसे ज्यादा गेन करेंगे इस पर हमें फोकस करना चाहिए। हाँ, क्रेमर रूल बोल सकते हैं क्वेश्चन के सॉल्विंग सॉल्विंग के लिए। डिटर्मिनेंट को सॉल्व किया हमने, देखिए क्या आ रहा है। फिर उसके बाद ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल भी बताता हूं। तो सबसे पहले आपने डिटर्मिनेंट निकाला बेटा, delta one two one two minus three minus four three four two. देखिए क्या आ रहा है, चेक करके बताइए क्या आ रहा है।
बिल्कुल सही। डेल्टा नॉट जीरो आ रहा है, डेल्टा नॉट जीरो मतलब यूनिक सॉल्यूशन, या इसको बोलेंगे consistence with unique solution, consistence with unique solution, बिल्कुल सही। क्लियर और नॉट? अच्छा, नेक्स्ट लिखिए होमोजीनियस इक्वेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन पढ़ा रहा हूं मैं आपको। नेक्स्ट लिखिए homogeneous equation, homogeneous equation, homogeneous equation में लिखना constant term of equation is zero is called homogeneous equation. Constant term of equation is zero is called homogeneous equation, like this. जैसे ये मैंने लिखा, इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म ये होती है। कांस्टेंट टर्म हमेशा जीरो होगा। जैसे कभी आपको क्वेश्चन दिया जाए two x plus three y equal to zero, three x minus four y equal to zero, या हो सकता है आपको इक्वेशन दी जाए x plus two y equal to zero, two x plus four y equal to zero. इसमें दो तरह के केसेस होते हैं। जब होमोजीनियस इक्वेशन की बात आती है तो ये एक वर्ड होता है जिससे लोग कंफ्यूज होते हैं, ट्रिवियल सॉल्यूशन और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन। ट्रिवियल सॉल्यूशन का मतलब होता है value of all variable is zero, इसका मतलब इसमें डेल्टा हमेशा नॉट जीरो होगा। और नॉन ट्रिवियल का सॉल्यूशन का मतलब होता है इनफाइनाइट सॉल्यूशन, इसका नो सॉल्यूशन होता ही नहीं आंसर, इनफाइनाइट सॉल्यूशन, और इस केस में डेल्टा जीरो होता है। ट्रिवियल सॉल्यूशन का मतलब होता है variable, all variable is zero. Non trivial का मतलब होता है infinite number of value, infinite solution. Trivial solution का मतलब होता है value of all variable zero, infinite solution का मतलब non trivial solution. Thank you बेटा, क्लास एंड में आपके क्वेश्चन पे बात करता हूं मैं। Trivial solution and non trivial solution. तो जैसे मैंने ये क्वेश्चन लिखा, आपने इसका डेल्टा चेक किया, two three three minus four, बोलो कितना आ रहा है, minus eight minus nine, non zero. तो इसका मतलब है इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रिवियल सॉल्यूशन, यानी एक्स और वाई की वैल्यू क्या होगी, ओनली जीरो जीरो, जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। इसको करो सॉल्व, वन टू टू फोर, देखो क्या आ रहा है, जीरो। तो इसके कितने सॉल्यूशन होंगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। ये सबसे Determinants का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बाकी तो Determinants आपको बनता होगा। ये एक सेक्शन है जिसमें कई बार कंफ्यूज होते हैं लोग।
आपके जो भी क्वेश्चन है क्लास एंड में डिस्कस करेंगे हम। एक्चुअल में ये word normally trivial solution, non trivial solution homogeneous में यूज होता है। इसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं कंसिस्टेंस या यूनिक सॉल्यूशन, इसको हम बोल सकते हैं इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन, पर नॉर्मली ये वर्ड यूज होता है। जैसे एक क्वेश्चन और लिखिए, x plus two y plus three z equal to zero, two x minus y plus four z equal to zero, three x plus y plus seven z equal to zero, find solution of equation, trivial और नॉन ट्रिवियल। हाँ, होमोजीनियस को वो बोल सकते हैं, मतलब ट्रिवियल सॉल्यूशन को हम यूनिक सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं। रैंक बताऊंगा बेटा, अभी मैट्रिक्स की थ्योरी पे आएंगे डिटरमिनेंट के बाद, तो रैंक भी बताऊंगा। करिए इस क्वेश्चन को, रैंक की अभी बात करते हैं हम थोड़ी देर में। क्या रहा डिटरमिनेंट देखिए, one two three, two minus one four three one seven, zero होगी नॉन जीरो? करना सही कैलकुलेशन, कैलकुलेशन मिस्टेक करी तो सब गड़बड़ हो जाएगी। Minus seven minus four plus two के साथ बोलो ट्वेल्व माइनस फोर्टीन प्लस थ्री के साथ टू प्लस थ्री, ये हुआ माइनस इलेवन, राइट, ये हुआ माइनस टू तो minus four plus fifteen zero, zero आ रहा है तो इसको क्या बोलोगे? नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन, यानी इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे इसका मतलब। आप लोगों ने आंसर नहीं लिखा, non trivial, yes this is the right answer, non trivial solution, non trivial solution.
Done. One more question. X minus three y plus four z equal to zero, two x plus five y minus z equal to zero, three x minus two y minus three z equal to zero. Quick and fast. Yes, non trivial solution या infinite solution is a right answer, is a right answer. एक और क्वेश्चन दिया बेटा, पूरा फोकस क्लास में रखिए, जो क्वेश्चन है एंड में पूछिए। रोज क्लासेस होती है ऑलमोस्ट, आप सब क्वेश्चन पूछ सकते हो, पर अभी आप पढ़ोगे नहीं तो एग्जाम का कोई फायदा नहीं। जब भी कोई बच्चा बोलता है कि सर वो फॉर्म में ये दिक्कत, इसमें ये दिक्कत, मैं हमेशा बोलता हूँ कि पहले पढ़ाई तो करो, फॉर्म रिजेक्ट होगा कि नहीं होगा वो अलग बात है, पर क्लियर होगा जब भी तो कुछ काम की चीजें आगे। एक क्वेश्चन और दिया करिए, क्या आ रहा है इसका बेटा? नॉट जीरो आ रहा है। अब इस क्वेश्चन को करा आपने, डेल्टा निकाला। अक्सर इस वाले वर्ड में लेके कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने आपको पहले three minus two minus three non zero, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, ट्रिवियल सॉल्यूशन, यानी एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या, zero zero zero. Value of all variable zero कहलाती है, इसका मतलब ये होता है। ट्रिवियल का मतलब ये होता है, नॉन ट्रिवियल का मतलब नॉन जीरो वैल्यू। डन। चलो थोड़ा सा अब आगे बढ़ते हैं। अब मैट्रिक्स पे आ गए तो अब मैट्रिक्स की थ्योरी भी जरा बात करता हूं मैं आपको, क्योंकि मैट्रिक्स की थ्योरी ही सबसे इंपॉर्टेंट है। तो मैट्रिक्स क्या होता है? रेक्टेंगुलर, आप लोग हेडिंग डालिए मैट्रिक्स। मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट में डिफरेंस क्या है वो भी बात करता हूं। A rectangular arrangement of m row and n column is called matrix. हाँ, ट्रिवियल सॉल्यूशन सही आंसर दे रहा हूं। अब क्या आ रहा है उसको छोड़ दो, जीरो नहीं आ रहा, बस जीरो और नॉन जीरो देखना होता है। अब देखिए टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स की बात करते हैं और यहां से समझते हैं। टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में row matrix, column matrix, square matrix, null matrix, diagonal matrix, scalar matrix, unit matrix और नेगेटिव ऑफ मैट्रिक्स। तो एक एक करके मैं आपको समझाता हूं, आप समझिएगा। मैट्रिक्स काफी इंपॉर्टेंट है थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से, और क्या क्या चीजें हैं आपको बतानी है वो सारी बताते हुए चलूंगा।
तो सबसे पहले बात करते हैं रो मैट्रिक्स की। A matrix contain only one row is called row matrix. अगर किसी मैट्रिक्स में केवल एक ही रो, कॉलम कितने भी हो सकते हैं, तो इसे हम रो मैट्रिक्स बोलते हैं। मैट्रिक्स को normally capital A capital B इससे डिनोट करते हैं। जैसे टू थ्री का ये रो मैट्रिक्स है, यानी रो की वैल्यू वन होगी और कॉलम कितने भी हो सकते हैं। ये वन इंटू टू का है, या जैसे ये लिखा मैंने one minus five four three, ये वन इंटू फोर का। अब matrix contain only one row is called row matrix, नाम से ही क्लियर होगा। फिर बात करते हैं कॉलम मैट्रिक्स। कॉलम मैट्रिक्स क्या होता है? A matrix contain only one column, जैसे टू थ्री फाइव, इसमें रो तीन है पर कॉलम एक ही है। या सपोज बी मैट्रिक्स लिखा मैंने वन फाइव सेवन नाइन, इसमें रो चार है पर कॉलम एक ही है। It's called row matrix. सबसे ज्यादा टाइम आपको मैट्रिक्स में देना है। चलिए फिर मैट्रिक्स के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए वो बताता हूँ। डिटरमिनेंट में यही क्वेश्चन आए थे। फिर बात करते हैं square matrix. If number of row equal to number of column equal to square matrix, यानी रो और कॉलम के नंबर्स इक्वल हो तो स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगा। जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं most of the property square matrix में ही यूज होती हैं। ये थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं नल मैट्रिक्स और जीरो मैट्रिक्स, काफी इंपॉर्टेंट है। नल मैट्रिक्स और जीरो मैट्रिक्स क्या होगा? Null matrix, if element of all element zero in matrix is called null matrix. जैसे ये एक नल मैट्रिक्स है, if all all element of matrix is zero is called null matrix. एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, वो ध्यान रखिएगा मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट में क्या होता है। सुनते चलिए, काफी कुछ आपको आता होगा। ये टॉपिक ऐसे ही, जिस टॉपिक में जहां जितना डेप्थ में जाना है मैं आपके साथ लेके चलूंगा, इसमें बहुत डेप्थ में नहीं जाना है। जैसे अगर मैं आपको लिखूं डिटर्मिनेंट टू थ्री फोर फाइव और बोलूं सॉल्व करो, तो आप बोलते हैं ten minus twelve minus two, पर मैं लिखता मैट्रिक्स और बोलता सॉल्व करो तो ये सॉल्व नहीं होता। यानी मैट्रिक्स का आंसर हमेशा मैट्रिक्स फॉर्म में ही होता है, डिटर्मिनेंट सॉल्व होता है। ये मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट का पहला डिफरेंस है। दूसरा कि कांस्टेंट स्केलर मल्टीप्लिकेशन कभी भी करना हो तो डिटर्मिनेंट में किसी एक रो या किसी एक कॉलम में करते हैं, मैट्रिक्स में सारे एलिमेंट में करते हैं। इस बात को समझ लीजिए। जैसे मान लो मैं एक डिटर्मिनेंट लिखूं ए बी सी डी और आपसे बोलूं टू डी बताओ, तो टू का मल्टीप्लाई किसी भी एक रो में कर सकते हो, किसी भी एक कॉलम में कर सकते हो।
पर यही चीज मैट्रिक्स में लिखी हो, जैसे ए बी सी डी, और मैं बोलूं टू ए मैट्रिक्स बताओ, तो आप सारे एलिमेंट में मल्टीप्लाई करते हैं और सारे एलिमेंट से ही कॉमन लिया जाता है। ये दूसरा डिफरेंस है। तो और डिटर्मिनेंट के नंबर ऑफ रो हमेशा नंबर ऑफ कॉलम के इक्वल होंगे। मैट्रिक्स में हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। ये तीन मेजर डिफरेंस है मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट के, जो ध्यान रखना है। तो इसका मतलब मैट्रिक्स की कोई न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं होती एक्सेप्ट यूनिट मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स। तो इसलिए ये बात बताई। तो जब हम नल मैट्रिक्स की बात करते हैं, जैसे ऑल एलिमेंट आर जीरो, तो इसको हम जीरो के इक्वल ही मानते हैं। कोई भी ऐसा लिखा हो या मान लीजिए ऐसा लिखा हो, इसीलिए कई बार जीरो करके भी लिखा जाता है, पर इसका भी ऑर्डर होता है। ये जैसे टू इंटू टू का नल मैट्रिक्स है, ये वन इंटू थ्री का नल मैट्रिक्स है, ये टू इंटू टू का नल मैट्रिक्स है, राइट। ये अच्छी बात है कि आप मेरे साथ थ्योरी रिवाइज करते चल रहे हैं। देखिए class revision point of view से बहुत हेल्पफुल है, बहुत हेल्पफुल है। और जो मुद्दे की चीज है, जो इंपॉर्टेंट चीज है, वो मैं रिवाइज करवाता हुआ चल रहा हूं, तो उसका आपको फायदा भी मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं नल मैट्रिक्स का diagonal matrix. Except diagonal all element are zero in any square matrix. Except diagonal all element are zero is called is diagonal matrix. ये स्क्वायर मैट्रिक्स में ही होगा। डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के अगर सभी एलिमेंट जीरो हो तो इसे हम डायगोनल मैट्रिक्स बोलते हैं। Except diagonal element all element are zero is called diagonal matrix. अब यहीं से स्केलर मैट्रिक्स का कंसेप्ट आता है। कई लोग स्केलर मैट्रिक्स में बड़े कंफ्यूज होते हैं, पर यहीं से स्केलर मैट्रिक्स का कंसेप्ट आता है। नल में कोई कंफ्यूज, नल बेटा मतलब all element are all element are zero is called null matrix. All element are zero is called null matrix. Diagonal का मतलब होता है एक्सेप्ट डायगोनल, और डायगोनल भी यही वाला लेना है principle. Except diagonal all element are zero is called diagonal matrix. अब डायगोनल का ही एक स्पेशल केस होता है स्केलर मैट्रिक्स। डायगोनल का ही एक स्पेशल केस है। अगर मान लो सारे एलिमेंट, अगर सारे एलिमेंट की वैल्यू भी सेम हो जाए डायगोनल की, तो उसे स्केलर मैट्रिक्स कहा जाता है।
जैसे मैं एक और लिखूं एग्जांपल 2002, ये स्केलर मैट्रिक्स है, इसको डायगोनल भी बोल सकते हैं, पर क्योंकि वैल्यू सेम है तो हम इसको साथ में क्या बोल सकते हैं, स्केलर। जैसे ये एक लिखा है 3 0 0 0 3 0 0 0 3, क्या बोलोगे, स्केलर मैट्रिक्स। डायगोनल बोलते हैं तो गलत है नहीं, पर स्केलर बोलने से आपको क्लिक कर जाएगा कि डायगोनल एलिमेंट की वैल्यू सेम है। नेक्स्ट बात करते हैं यूनिट मैट्रिक्स, सबसे इंपॉर्टेंट। देखिए डायगोनल के एलिमेंट सेम हो तो स्केलर, और स्केलर मैट्रिक्स का एक एडवांस पार्ट की अगर डायगोनल एलिमेंट 1 1 1 हो जाए तो उसे यूनिट मैट्रिक्स बोलते हैं, डिनोटेड बाय आई। बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं लिखूं आई टू, तो आई टू का मतलब है टू इंटू टू का यूनिट मैट्रिक्स। I three मतलब थ्री इंटू थ्री का यूनिट मैट्रिक्स, और इसकी भी न्यूमेरिकल वैल्यू होती है वन के बराबर, यानी मैट्रिक्स में नल मैट्रिक्स और यूनिट मैट्रिक्स की वैल्यू होती है। हाँ, every scalar are diagonal but every diagonal not may be scalar. Deepak सही लिखा आपने, ठीक है। आप लोग मेरे साथ इस तरह से रिवीजन करते चलिए। अच्छा, जैसे मैं एक आपको इसका अलग एक एग्जांपल दूं, मान लो ये लिखा है 3 0 0 0 3 0 0 0 3, इसको स्केल यूनिट नहीं बोलेंगे, इस कौन सा मैट्रिक्स है, डायगोनल, वो सॉरी स्केलर। इसमें हम चाहें तो थ्री कॉमन ले सकते हैं, तो क्या लिख सकते हैं, 1 0 0 0 1 0 0 0 1, और इसको क्या लिख सकते हो, आई, तो दिस इज कॉल्ड थ्री आई। पर इसको यूनिट मैट्रिक्स वर्ड नहीं भूलना है, क्योंकि यूनिट मैट्रिक्स की डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी होती है, वन, पर इसकी वैल्यू कितनी है, थ्री, तो इसको थ्री इंटू यूनिट मैट्रिक्स बोल सकते हैं, पर यूनिट मैट्रिक्स नहीं बोल सकते। नेगेटिव ऑफ मैट्रिक्स का मतलब है वही नेगेटिव कॉमन ले लो, उसके अलावा और कुछ नहीं नेगेटिव का। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं transpose of matrix. Operation of matrix में आइए, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, कई चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है इसमें। हाँ, यूनिट मैट्रिक्स स्केलर भी है, डायगोनल भी है, पर यूनिट बोलने से आपको एकदम क्लियर हो जाती है इमेज कि हम यूनिट की बात कर रहे हैं, हम यूनिट की बात कर रहे हैं। ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, if interchange row into column then resultant matrix is called transpose of matrix. जैसे ये ए है तो ए ट्रांसपोज बोलो क्या होगा, A B C D E F, this is called transpose of matrix.
This is called transpose of matrix. अगर रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दें तो resultant matrix is called transpose of matrix. और अगर इसका एक बार और ट्रांसपोज कर दें तो क्या होगा बताओ? वापस ए हो जाएगा। तो ये ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी भी होती है कि transpose of matrix equal to A, constant into transpose matrix, बोलो कांस्टेंट बाहर ट्रांसपोज मैट्रिक्स का ही होगा। ए प्लस बी का ट्रांसपोज बताओ किसके इक्वल होगा? A transpose plus B transpose के। माइनस हो तो माइनस। बट एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है जो बहुत यूजफुल है, ए बी का ट्रांसपोज, बोलो ये रिवर्सिबल ऑर्डर है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, इतना बेसिक क्वेश्चन भी, ये रिवर्सिबल ऑर्डर लगेगा, C transpose B transpose A transpose. अभी आते हैं ट्रायंगुलर मैट्रिक्स पर, रुक जाओ बेटा, अभी धीरे धीरे पूरा रिवाइज करवाऊंगा। मैट्रिक्स के ही रिवीजन की ज्यादा जरूरत है, डिटर्मिनेंट की नहीं थी। Done. Next conjugate of matrix, ये भी थोड़ा समझ लीजिए, ये कुछ चीजें हो सकता है आपको आसानी से ना मिले, बताता चलूंगा। कॉन्जुगेट ऑफ मैट्रिक्स, सबसे पहले तो एक बात याद रखिए, मैट्रिक्स दो तरह के होते हैं, एक रियल मैट्रिक्स जिसमें रियल एलिमेंट हो, और एक मैट्रिक्स जिसमें मान लो जैसे मैं लिख दूं two iota three four minus five iota, इसको क्या बोलोगे? कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स। क्यों? क्योंकि इसमें इमेजिनरी टर्म कंटेन कर रहे हैं। If matrix contain imaginary element is called complex matrix. जैसे मैं एक लिखूं one plus three iota, five minus iota, six seven plus two iota, this is called complex matrix. किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का कॉन्जुगेट क्या होता है? जैसे z equal to x plus iota y, तो बताइए इसका कॉन्जुगेट क्या होगा? X minus iota y is called conjugate of complex number.
One plus three iota, five minus iota, six, seven plus two iota. अब कॉन्जुगेट ऑफ अ मैट्रिक्स क्या होता है वो बताता हूं। जैसे मान लीजिए जेड दिया है A plus iota B, C plus iota D या ई और एफ। अब मैं बोलूं इसका कॉन्जुगेट बताइए तो क्या होगा? सिंपल, कॉन्जुगेट ऑफ मैट्रिक्स मतलब इमेजिनरी पार्ट का केवल साइन चेंज करना है, केवल इमेजिनरी पार्ट का। This is called complex of matrix, this is called complex of matrix. जैसे अगर ऐसा लिखा है two three iota four plus iota five minus five iota, इसका कॉन्जुगेट बताओ क्या होगा बेटा? Two minus three iota four minus iota five iota. Clear? और कॉन्जुगेट का फिर से कॉन्जुगेट ले लोगे तो क्या होगा? ए, ए प्लस बी का कॉन्जुगेट बोलिए क्या होगा? ए कॉन्जुगेट प्लस, इसमें रिवर्सिबल लॉ नहीं लगता, ए बी का whole conjugate, A conjugate into B conjugate. Done. Trace of matrix मतलब होता है सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट, वो बाद में बताता हूं। ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स लिख लो चाहो तो, sum of diagonal element is called trace of matrix. Sum of diagonal element is called trace of matrix. कभी कभी ट्रेस पूछे तो आप डायगोनल एलिमेंट का सम कर दीजिए। हाँ, कॉन्जुगेट प्रॉपर्टी जैसा ही है। आप मैट्रिक्स के अलावा अभी कोई भी और डिस्कशन ना सोचे, ना करें, ना फोकस करें। यही दिक्कत पेपर देते वक्त आती है, पेपर में पेपर के अलावा सब करते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में यही दिक्कत आती है बच्चों को, symmetric, skew symmetric, Hermitian, skew Hermitian, orthogonal matrix, unitary matrix, idempotent matrix, nilpotent matrix, involutory matrix. एक पीरियोडिक मैट्रिक्स होता है वो भी लिखवा दूंगा। ये है सबसे इंपॉर्टेंट, इसी को लेके कंफ्यूजन अक्सर होता है। फिर मैं मैट्रिक्स के क्वेश्चन पे आ जाऊंगा, एक एक करके लिखिए। Symmetric matrix, एक एक करके लिखते चलिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस मैट्रिक्स की, जिसमें हमेशा कंफ्यूजन होता है। Symmetric matrix, A transpose equal to A is called symmetric matrix. Square matrix A, और ये सब स्क्वायर मैट्रिक्स में होती है, तो कहीं ना भी बोलूं तो ध्यान रखना। A square matrix A is said to be symmetric, A square matrix A is said to be symmetric if A da, A dash equal to A. A square matrix A is said to be symmetric if A dash equal to A. मतलब एक मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करने पे अगर वो सेम मिले तो कहलाता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स। जैसे मैं एक एग्जांपल लिखूं, डायगोनल पे कुछ भी ले लो, यहां पर सेम रखना है, ये पहचानने का तरीका यही होता है। अब देखिए आपने इसका ट्रांसपोज किया, two five minus six, five three four, minus six four four, देखिए सेम आया, तो इसे बोलते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स। सिमेट्रिक मैट्रिक्स की पहचान ये होती है कि डायगोनल एलिमेंट तो कुछ भी ले सकते हो, A I J equal to minus A J I, I not equal to J, बस। वो सॉरी सॉरी सॉरी, ये स्क्यू सिमेट्रिक में होता है, सॉरी, ऐसा लिखना। टू थ्री फोर सिमेट्रिक है ना ये, फाइव तो यहाँ फाइव ही लोगे, सिक्स तो सिक्स ही लोगे, माइनस सेवन तो माइनस सेवन ही लोगे। पहचान ये होती है A I J equal to A J I, I not equal to J, और I not equal to J में आप देखो, अब आप इसका ट्रांसपोज करिए, बोलिए two five six five three minus seven six minus seven four, मिला सेम। ठीक, ये पहचान है सिमेट्रिक की। नेक्स्ट लिखिए skew symmetric. A square matrix A is said to be skew symmetric if A transpose equal to minus A. इसमें हमेशा याद रखना, इसमें एक नोट भी डाल देना, इसके डायगोनल एलिमेंट हमेशा क्या होंगे, जीरो, और ये अपोजिट साइन, ये यहां था वो एग्जांपल। अब देखिए ए डैश करो, माइनस कॉमन ले लीजिए, zero A B minus A zero minus C minus B C zero. देखिए मिल गया कितना। स्क्यू सिमेट्रिक की पहचान होती है A J I equal to minus A J I, I not equal to J, I equal to J, A I J zero. Diagonal element of skew symmetric matrix is zero, ये प्रॉपर्टी पूछी गई है। Diagonal element of skew symmetric matrix is always zero. जैसे इस साल अवार्ड मिला है मुझे, वैसे ही अगले साल भी मिले, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जितना अच्छा आप रिजल्ट दोगे उतना अच्छा आपके लिए भी है और मेरे लिए भी। Diagonal element of skew symmetric matrix is zero, clear. और नॉन डायगोनल एलिमेंट कैसे होते हैं, अपोजिट साइन के। इसी की प्रॉपर्टी थी एक कि इसका ऑड ऑर्डर होगा तो जीरो डिटर्मिनेंट होगा और इवन ऑर्डर पे परफेक्ट स्क्वायर। स्केलर की न्यूमेरिक वैल्यू बोल सकते हैं, एक्चुअल में तो वैल्यू न्यूमेरिक यूनिट की होती है, उसको थ्री आई लिख सकते हैं हम, है ना। चलिए नेक्स्ट आते हैं हर्मिशियन एंड स्क्यू हर्मिशियन। पहले तो याद रखिए जब भी हर्मिशियन और स्क्यू हर्मिशियन वर्ड आए तो ये केवल और केवल कॉम्प्लेक्स एलिमेंट वाले मैट्रिक्स का ही आंसर में हो सकता है, बाकी कहीं ये आंसर में नहीं देना है। केवल कॉम्प्लेक्स वाले क्वेश्चन के आंसर में ही ये दो आते हैं, बाकी कहीं पे नहीं आएंगे, इस बात का ध्यान रखिए। हाँ अनिकेत लिख सकते हैं बेटा, एक एक करके चलते चलो, मैं आपको धीरे धीरे सारी चीजें बताता चलो। हर्मिशियन एंड स्क्यू हर्मिशियन, If transpose conjugate equal to A is called Hermitian matrix. इसको स्टार भी बोला जाता है, ट्रांसपोज कॉन्जुगेट को ए स्टार भी लिखते हैं। कई बार स्टार से बच्चे कंफ्यूज होते हैं तो ध्यान रखना। अगर किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज किया और उसका कॉन्जुगेट लिया, इसको ऐसा भी लिख सकते हो, पहले ट्रांसपोज कर दो फिर कॉन्जुगेट ले लो, बात एक ही है। Transpose conjugate equal to A is called Hermitian matrix. और इसको हर्मिशियन में क्या होगा बताओ? Transpose conjugate equal to minus A, transpose conjugate equal to ये स्क्यू हर्मिशियन, अभी मैं एग्जांपल भी बताता हूं, और ये हर्मिशियन। तो जैसे एग्जांपल लिखूं, मान लीजिए two three four minus iota four plus iota, जरा इसका ट्रांसपोज कॉन्जुगेट करिए। तो अगर मैं इसका पहले तो मान लो कॉन्जुगेट लूं तो ये आता two four plus iota four minus iota and three, right. अब इसका अगर मैं ट्रांसपोज लूं तो बताओ क्या आएगा, two four minus iota three equal to A. This is called Hermitian matrix. Hermitian matrix की बेटा पहचान होती है कि डायगोनल एलिमेंट रियल होंगे हमेशा और non diagonal element conjugate form में होंगे, यानी A I J equal to A J I का conjugate, I not equal to J. ये कई बार कंफ्यूजन होता है हर्मिशियन स्क्यू हर्मिशियन को लेके, जो मैंने अभी आपको बताया। कॉन्जुगेट ट्रांसपोज में कंफ्यूजन हो रहा है, अभी समझा रहा हूं मैं। ये एक ऐसा सेक्शन है जिसमें अक्सर कंफ्यूजन होता है। कॉन्जुगेट ट्रांसपोज का मतलब है ट्रांसपोज लो फिर कॉन्जुगेट लो, या कॉन्जुगेट लो फिर ट्रांसपोज लो, राइट। जैसे एक आध एग्जांपल थ्री इंटू थ्री का बताता हूं, आप लोग खुद बना सकते हो एग्जांपल देख के। जैसे यहां लिखा टू थ्री फोर, अब मान लो यहां मैंने लिखा वन प्लस आयोटा, तो यहां इसका कॉन्जुगेट आएगा जब एग्जाम्पल बन पाएगा, नहीं तो फिर नहीं होगा। जैसे यहां लिखा टू आयोटा तो इसका कॉन्जुगेट माइनस टू आयोटा। मान लो यहां सेवन लिखा तो यहां सेवन ही रहेगा। अब आप इसका सबसे पहले चाहे तो कॉन्जुगेट ले लें। कॉन्जुगेट लिया बेटा तो two one minus iota two iota one plus iota three seven minus two iota seven four. अब इसका आप लीजिए ट्रांसपोज। तो अब अगर मैं इसका ट्रांसपोज लूं तो देखिए क्या आएगा, two one minus iota two iota, one plus iota three seven, minus two iota seven and four. अब देखो आप सेम मिल रहा है कि नहीं, एग्जैक्टली वो ये जो क्वेश्चन दिया है, इसका मतलब इसे कहेंगे हम हर्मिशियन। मान लो इक्वल टू ए या माइनस ए नहीं मिले तो कोई बात नहीं, हर्मिशियन इसको हर्मिशियन नहीं होगा। ये हर्मिशियन का एग्जाम्पल है बेटा, ठीक है। तो ये हर्मिशियन का एग्जाम्पल है। स्क्यू हर्मिशियन में तो हर्मिशियन की पहचान ही यही होती है कि A I J equal to A J I का conjugate I not equal to J. If I equal to J then A I J is real. अब स्क्यू हर्मिशियन का एक एग्जाम्पल बता रहा हूं। स्क्यू हर्मिशियन में क्या होता है, या तो डायगोनल एलिमेंट बिल्कुल जीरो होंगे या प्योरली इमेजिनरी नंबर होंगे। ये एक नोट लिख सकते हो, diagonal element of skew Hermitian matrix is zero और purely imaginary. Diagonal element of skew Hermitian matrix is always, diagonal element of a skew Hermitian matrix is always zero और प्योरली इमेजिनरी। अब बाकी कैसे होंगे, मान लीजिए यहां पर टू आयोटा है तो यहां पर टू आयोटा ही होगा, यहां पर वन प्लस आयोटा है तो माइनस वन प्लस आयोटा, केवल रियल पार्ट चेंज होता है। मान लीजिए यहाँ सिक्स है तो माइनस सिक्स। अब आप इसका निकालिए ट्रांसपोज, मैं अभी उसकी प्रॉपर्टी भी लिखवा देता हूँ, वो सॉरी कॉन्जुगेट, तो zero minus two iota minus one minus iota minus two iota zero minus six, इसका conjugate one minus iota six zero. अब इसका लीजिए ट्रांसपोज और फिर माइनस कॉमन लीजिए तो आपको अपने आप ही दिख जाएगा वही जो दिख रहा है। अब माइनस कॉमन लोगे तो ए मिल जाएगा, यानी ट्रांसपोज कॉन्जुगेट या कॉन्जुगेट ट्रांसपोज माइनस ए हो तो स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स। और स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स की पहचान होती है डायगोनल एलिमेंट या तो जीरो होते हैं या प्योरली इमेजिनरी, और ये वाले एलिमेंट में इमेजिनरी पार्ट का साइन सेम होता है, रियल का अपोजिट। एग्जांपल मिलना। चलिए Next, orthogonal matrix, A into A transpose क्या होता है ऑर्थोगोनल? ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बताते हुए चलना, ए इंटू ए ट्रांसपोज अगर यूनिट मैट्रिक्स मिले या A transpose into A is called orthogonal matrix. Yes, आप लोग लिखते चलो बेटा थ्योरी मेरे साथ, उससे पता चलता है कि आप लोगों ने भी कुछ चीजें पढ़ रखी हैं। पूरा फोकस अभी आपको एक ही चीज पे करना है, मैट्रिक्स पे। A into A transpose equal to I is called orthogonal matrix. Unitary word उससे आता है हर्मिशियन से। A into A star equal to I या A star into A. A star का मतलब जानते हो, ये शॉर्ट फॉर्म होती है ट्रांसपोज कॉन्जुगेट या कॉन्जुगेट ट्रांसपोज, एक ही बात है। तो यदि किसी मैट्रिक्स में उसके ट्रांसपोज कॉन्जुगेट का मल्टीप्लाई किया जाए और वो यूनिट मिले तो उसे बोलते हैं यूनिटरी मैट्रिक्स। हैप्पी बेटा 24 के लिए एक बैच अभी फरवरी में स्टार्ट हुआ था और अब एक होगा अप्रैल में, पर आप चाहें तो फेब वाला बैच ज्वाइन कर लें तो अप्रैल वाले बैच में आपको अपने आप ही उसकी क्लासेस मिल जाएंगे। Yes, A star into A equal to I, unit matrix. Done. Next बात करते हैं आइडेम्पोटेंट क्या होगा बोलो। अगर किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर किया और वो ए के इक्वल मिले तो आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स कहलाएगा। निलपोटेंट, यदि किसी मैट्रिक्स की पावर एन है और वो नल मैट्रिक्स के बराबर मिले, जीरो मैट्रिक्स मिले तो nilpotent. Involutory, A square equal to क्या मिल जाए, आई, तो इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स। लिख लीजिए ये ये सबसे इंपॉर्टेंट चीजों में से एक है जो मैट्रिक्स की बता रहा हूं। अब फिर मैट्रिक्स के क्वेश्चन पे आऊंगा मैं, रैंक क्या होती है वो भी बताऊंगा। यदि किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर करके ए मिले तो आइडेम्पोटेंट, अगर किसी मैट्रिक्स की पावर एन करने पे नल मिले तो निलपोटेंट, यदि ए स्क्वायर करने पे आई मिले तो इनवॉल्यूटरी। और पीरियोडिक होता है A power K plus one equal to अगर A, this is called periodic matrix, periodic matrix.
डन। एडजॉइंट निकालना आता होगा आप लोगों को, I think. Adjoint of A क्या होता है? Transpose of cofactor. Transpose of cofactor is called adjoint of A. Inverse of matrix, A inverse क्या होता है बोलो? Adjoint A upon determinant A, इसलिए डिटर्मिनेंट ए क्या होना चाहिए? Not zero. Singular और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स ये इंपॉर्टेंट है। अगर किसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो सिंगुलर, सॉरी नॉन सिंगुलर, और डिटर्मिनेंट जीरो तो बोलो सिंगुलर। सिंगुलर का मतलब होता है डिटर्मिनेंट जीरो और नॉन सिंगुलर का मतलब होता है नॉन जीरो। रैंक अभी थोड़ी देर में बताता हूं क्वेश्चन के साथ। अब जो एग्जाम में क्वेश्चन आए उनकी बात करते हैं। देखिए ये लेटेस्ट क्वेश्चन है अभी आया हुआ, करिए। सिंगुलर का डिटर्मिनेंट जीरो होता है, नॉन सिंगुलर का नॉन जीरो होता है। बेटा Impetus Gurukul के ऑनलाइन ऐप पे चले जाओ तो मिल जाएगा आपको। हाँ, नॉन सिंगुलर का नॉन जीरो, सिंगुलर का जीरो। ऋतिक अभी आपके क्वेश्चन का जवाब दस मिनट बाद देने वाला हूं। चंदन क्लास एंड में आपके क्वेश्चन का जवाब दूंगा। देखिए अब इसमें x की जगह a रख दो तो एक तरह से ये है वन, वन मतलब unit matrix, a, a square ऐसा है। अब a अगर ये दिया है कि एक ही एलिमेंट, अब अगर इसमें मैं जीरो फाइव जीरो जीरो का मल्टीप्लाई करूं a square के लिए तो क्या आता है? नल मैट्रिक्स। इसका मतलब यहां से सब जीरो, तो केवल i प्लस ए करना है। तो इसमें i ऐड कर दूं तो वन वन जीरो फाइव, तो B is a right answer. Check करिए B कितने लोगों ने दिया है। B is a right answer.
ये क्वेश्चन करिए, find a matrix X such that two A plus B plus X equal to zero where A and B. इसको बड़े सिंपल तरीके से कर सकते हैं, x इक्वल टू है minus two A plus B, तो माइनस तो टू ए अगर यहां लिख दोगे तो टू आ जाएगा और बी कर दोगे तो ये थ्री माइनस टू कितना बचेगा बोलो, माइनस का वन और माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन एक ही में दिख रहा है, यस और नो। देखो पहले तो आपने करा टू ए, टू ए क्या होगा माइनस टू फोर सिक्स एट, अब इसमें प्लस बी कर दो, बी क्या है three minus two one minus five. अब जब इसको करोगे तो टू ए प्लस बी में ध्यान देना वन आएगा और यहां लगा है माइनस, तो गलती से ना लगा दें, कौन सा करेक्ट होगा माइनस वन वाला यानी बी। ये मिस्टेक हो सकती है इसलिए पहले बताया, ए नहीं होगा जो लोग ए लगा रहे हैं, ए नहीं होगा। क्लियर है बात? छोटी सी चीज, मतलब एक सिंगल वैसे करते तो टाइम लगता। टू ए प्लस बी से आपको ये मिल गया था, यहां पर वन, यहां पर टू, यहां पर सेवन और यहां पर बोलो थ्री। अब इस थ्री नहीं माइनस नहीं, ये क्या है थ्री आना चाहिए था कि अच्छा वो फाइव दिया था प्लस का, सॉरी, तो थर्टीन। बस अब इसके आगे माइनस लगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन अभी आपके एग्जाम में आया हुआ है, क्वेश्चन अच्छा है, समझ के करना है। मैजिकल कोर्स से आपका काफी हद तक चीजें रिवाइज हो जाएंगी, कुछ हद तक बेसिक क्लियर हो जाएंगे, पर कुछ ना कुछ तो आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए क्योंकि अब लिमिटेड टाइम है, बहुत डिटेल में जाने का टाइम आपके पास नहीं है, तो इस कोर्स के थ्रू आप शॉर्ट में रिवाइज कर सकते हैं। अब देखिए ए इंटू ए ट्रांसपोज दिया है वन, राइट। और यहां पर एक वर्ड लिखा है where A B C are real positive number, मतलब ए बी सी तीनों रियल हैं और पॉजिटिव हैं, तो इसका मतलब A B plus B C plus C A zero नहीं होगा। ये तो ऑप्शन रद्द कैंसिल कर दीजिए, क्यों? क्योंकि तीन पॉजिटिव नंबर की पेयरिंग करोगे तो जीरो नहीं आएगा। अब बात हुई क्या होगा, तो ए इंटू ए ट्रांसपोज करके देखते हैं हम, ए बी सी एक ही स्टेप में आंसर आ जाएगा, पूरा मत कर देना। ये एग्जाम में आया था question, A B C B C A और सी ए बी। अब सुनो, इस कॉलम का इसके साथ होगा तो A square plus B square plus C square, और इसका कंपेयर यूनिट मैट्रिक्स से करोगे तो किससे होगा ये वन से, तो ये ये है एक ऑप्शन, यस है, तो ये करेक्ट हो गया। अब आप सोचोगे हम वैल्यू लेके कर ले, कर सकते हो, पर जरूरत नहीं है। जो क्वेश्चन इतनी आसानी से हो सकता था उसको आप क्यों वैल्यू लेके कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं? आया समझ में? ए इंटू ए ट्रांसपोज दिया है ना, वन, वन मतलब होता है यूनिट मैट्रिक्स। तो आपने केवल इतना सा एक काम किया कि ए इंटू ए डैश का पहला रो का एलिमेंट निकाल लिया, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का, और उससे वन से कंपेयर कर दिया। ये ऑप्शन रिजेक्ट हो चुका है। अच्छा, वैसे भी जब आप इसका मल्टीप्लाई करो तो एबीसी जैसा तो कुछ आ ही नहीं सकता, और इस क्यूब आ नहीं सकता, क्यूब के लिए तीन होना चाहिए, तो ये दो इसलिए रिजेक्ट हो गए। ये आ सकता था, ए बी वगैरह हो सकता है, इसका इससे करोगे तो देखो A B B C C A, पर वो जीरो से इक्वेट करोगे तो जीरो हो नहीं सकता। कई बच्चे इसका आंसर सी लगा सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसमें बहुत बच्चे मिस्टेक करके आए थे। ये क्वेश्चन समझ लीजिए, ये बहुत लोगों ने मिस्टेक की थी इसमें एग्जाम में। देखिए ए क्या है, A B C B C A C A B. अब आप समझा, ये ए इंटू ए ट्रांसपोज कर रहा हूं, तो ट्रांसपोज मतलब इसका चेंज कर देंगे, तो बोलो A B C B C A C A B, फर्क नहीं पड़ेगा। अब जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका इसके साथ हुआ तो A square plus B square plus C square, फिर इसका इसके साथ करोगे तो A B plus B C plus A C, ऐसे मिलेगा। इधर कंपेयर हुआ one zero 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 one zero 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 one, तो इस क्योंकि दो मैट्रिक्स में कंपेयर होगा तो A square plus B square plus C square तो वन मिल गया, और एक ये भी मिलेगा। अब इसको वन, ये दो ऑप्शन है, पर ये ऑप्शन इसलिए रिजेक्ट है बेटा क्योंकि आपको बोला ए बी सी तीन पॉजिटिव नंबर है, तो उनकी पेयरिंग से जीरो नहीं आएगा, इसलिए ये गलत है, तो ये वाला करेक्ट हो गया।
डन। अब देखो ये बोला है कि ये मैट्रिक्स का इनवर्स निकल सकता है। अब किसी मैट्रिक्स का इनवर्स जब ही निकल सकता है जब उसका डिटर्मिनेंट क्या हो, नॉन जीरो, यानी नॉन सिंगुलर हो, इन्वर्टिबल हो। देखिए क्या आ रहा है, देखो डिटर्मिनेंट को। अब देखो अगर नॉट इक्वल टू में देखें तो ये दो ऑप्शन है, ये दो तो लेना ही नहीं। देखो क्या आ रहा है, आप जीरो से इक्वेट करके निकालोगे और जो जीरो से इक्वेट करके मिलेगा वो नहीं होगा। पहले जीरो मान लो, के क्या आ रहा है, जीरो मान के सॉल्व करिए, नॉट जीरो होगा। कंप्यूटर के क्वेश्चन का आंसर चेक करवा लूंगा बेटा। क्या आ रहा है के जीरो मानते हुए करना है पर लेना नॉट जीरो है। बी लिख रहे हैं आप लोग, ओके चेक कर लेते हैं। Yes, B is the right answer. D नहीं होगा बेटा, डी नहीं, बी, बी या डी में कोई होगा, पर बी इसका करेक्ट आंसर है। चेक करिए, B is the right answer, D नहीं होगा, आप कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हैं। चलिए एक, एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें बोला है नो, अगर ये नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन है तो बताना है कि के की वैल्यू क्या होगी।
तो नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन में क्या होता है, जीरो के वाले को ऊपर लिख लेना, one k three two three minus four three k, अच्छा सभी में के है, ठीक है कोई बात नहीं, किसी भी ऑर्डर में लिख लो। Three k minus two one k three two three minus four, इसको किससे इक्वेट करना है, जीरो से। रजत, आपको पता है जब ये कोई बच्चा पूछता है कि डिस्कशन का कोई ग्रुप है या टेलीग्राम का, जो बच्चे ग्रुप ज्वाइन कर लेते हैं वो ग्रुप पे ही पढ़ाई करते हैं पूरी, क्या होता है उनके रिजल्ट का कभी सोच के देखिए आप। बल्कि कोई ग्रुप अगर आपका ज्वाइन है तो उसको लीव कर दें तुरंत, अगर सही में रिजल्ट देना है, पढ़ाई करना है तो, क्योंकि ग्रुप का जो मकसद होता है वो केवल दो दिन के बाद खत्म हो जाता है। चेक करिए इसका आंसर क्या है। बी, बी लिख रहे हो आप लोग? नहीं, बी नहीं होना चाहिए, चेक करके बताइए। चाहो तो इसको जीरो कर सकते हो आप, एक के कम कर सकते हो, माइनस कर दो तो, जैसे ये माइनस कर दो इसको तो टू जीरो, या नीचे वाले को माइनस कर दो बल्कि थ्री के माइनस टू, इसको इससे माइनस करो माइनस टू जीरो, ये हो जाएगा five, two three minus four, this should be zero. क्या आ रहा है? Thirty three by two, yes this is the right answer. ये सारे एक्चुअल क्वेश्चन हैं जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। अब आप सोच लीजिए, मैंने आपको रिवीजन करवाया, जिस तरह के क्वेश्चन आए वो बताए, तो आप सही तरीके से पढ़ के कम समय में एक अच्छा अच्छा इनपुट, अच्छा रिजल्ट दे सकते हो। अब देखिए इसमें जैसे ए पावर एन पूछा है, तो अगर एन की जगह वन रख दो तो ये की यही क्वेश्चन मिलना चाहिए, तो वन रखने पे ये भी है, ये भी है, ये नहीं है। एक चीज, अब ए स्क्वायर सारा कंक्लूजन दे देगा, एन की जगह टू ले लेंगे तो one one zero one, one one zero one. देखिए इसका इसके साथ क्या तो वन मिला, इसका इस कॉलम के साथ क्या तो टू मिला, तो वन और टू, तो यहां पर तो टू मिलेगा तो ये भी खत्म, तो कौन सा answer? B. B is a right answer. ये भी आपके एग्जाम का ही क्वेश्चन है।
ये भी आपके ही एग्जाम का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, अगर ए इनवर्स को यहां ले आए तो A B equal to minus B A दिया है, और जब A B equal to minus B A दिया है इसका मतलब A B plus B A zero है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होगा A square plus B square only. क्यों? क्योंकि A B plus B A zero दिया है। वैसे मैट्रिक्स में याद रखना, मैट्रिक्स में ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus A B plus B A plus B square, because in general matrix में A B not equal to A B not equal to B A. Matrix में ऑर्डर बदल जाए तो सेम नहीं होगा। यस, सी आंसर सही दे रहे हैं, बी नहीं। इसमें अभी तो ये क्वेश्चन निमसेट वाला है, प्रॉपर्टी पे कम ही आते हैं, प्रॉपर्टी पता होना चाहिए, सब आपके एग्जाम के आए हुए दस साल के क्वेश्चन है पूरे। अब सुनिए, रैंक ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है ये भी सीख लीजिए, अगर कभी आपको रैंक को लेके बड़े कंफ्यूज होते रहते हो। किसी भी मैट्रिक्स की रैंक पता करनी हो तो बड़ा सिंपल सा लॉजिक होता है। ये देखिए रैंक ऑफ मैट्रिक्स, अगर मैं आपको एक मैट्रिक्स लिखूं, एग्जांपल से समझाता हूं, जल्दी समझ में आएगा। Two three one one five seven, मान लो ये टू इंटू थ्री का है। सबसे पहले तो याद रखना रैंक हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स की होती है। तो अगर मान लीजिए नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स दिया है तो आप पहले इसका एक स्क्वायर सब मैट्रिक्स ले लो, जैसे ये लिया, इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो, टेन माइनस थ्री ये आया सेवन, नॉट जीरो, तो इसकी रैंक होगी टू। रैंक हमेशा एम और एन में जो लीस्ट है उसके बराबर या उससे भी कम होती है। ठीक, इसको एग्जाम्पल से समझोगे तो अच्छा है, थ्योरी से आप समझोगे तो कंफ्यूज होगे। जैसे एक मैं लिखूं, एक और लिखिए वन टू थ्री, ठीक है, two three four three four five, find rank of matrix.
हाँ, number of non zero row या बोल सकते हैं। बहुत बेसिक क्वेश्चन आए हैं, जो आए हुए वो बता दिए, इसलिए पिछली क्लास में आप बोलते हो ना कि सर बेसिक करवा रहे हैं, भाई जो क्वेश्चन आते हैं वही करवा रहा हूं मैं, इसलिए मैंने आज पहले पूरे निमसेट के क्वेश्चन लिए कि पहले देख लो भाई यही आए हुए हैं क्वेश्चन, और ऐसे ही बेसिक आते हैं, इसलिए अभी भी मौका है बेसिक पढ़ लो, अच्छे से समझ लो तो फायदा है, इधर उधर भटकोगे तो कुछ नहीं होगा। अनिकेत आप मुझे मैसेज करना मेरे नंबर पे, फिर बताऊंगा क्या करना है। बोलिए, अब इसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा है? थ्री इंटू थ्री का अगर आप देखो, अगर मैं बोलूं आपको वन टू थ्री, इसको इससे माइनस करो तो one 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 one, right, इसको इससे माइनस करो वन वन वन, जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब रैंक थ्री नहीं है सबसे पहले। अब टू इंटू टू का कोई भी देखो, वन टू टू थ्री, ये नॉन जीरो है, थ्री माइनस फोर, तो इसका मतलब रैंक क्या हो गई बोलो? रैंक मतलब होता है नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स, मतलब जिसका non, yes rank is two. Aniket अभी मुझसे क्लास के बाद मैसेज करना, फिर बात करता हूं। रैंक इज टू, क्लियर? यानी कोई भी मैट्रिक्स दिया तो अगर वो स्क्वायर है तो उसका डिटर्मिनेंट निकालो, जीरो है तो उससे छोटा डिटर्मिनेंट निकालो, देन उसका आंसर मिलेगा आपको। ठीक है, जैसे एक क्वेश्चन और बताता हूं, देखिए one two three two four six three six nine, rank बताइए इसकी क्या होगी? Find the rank of matrix. देखो एक चीज याद रखना कि चैप्टर वाइज वेटेज वो तो मैं बता दूंगा, पर ऐसा कोई रूल नहीं होता है कि हर साल उतने ही क्वेश्चन आए, प्लस माइनस हो सकता है और कुछ मेहनत आपको भी करनी चाहिए। आपके पास 22 का इम्पिटस के साइड पे सारे पेपर हैं, 22 का पेपर, 21 का पेपर, कोई भी एक पेपर उठाइए, खुद देखिए कि किस टाइप किस टॉपिक से कितने आए हैं। अगर आप इतनी मेहनत भी नहीं कर रहे हैं तो फिर आप एग्जाम क्रैक कैसे करेंगे, ये खुद से पूछिए। बोलिए, अब इसकी थ्री इंटू थ्री का निकाला तो जीरो आ रहा है। अब देखो टू इंटू टू का भी कोई भी चेक करो जीरो, कोई भी फोर सिक्स सिक्स नाइन जीरो, कोई भी चेक करो जीरो, तो इसका मतलब इसका रैंक होगा वन।
क्या होगा इसका rank? One. Yes, one is a right answer. अब आप लोग अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आपका मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट का जो इंपॉर्टेंट सेक्शन था वो मैंने कवर किया, कुछ आप भी प्रैक्टिस करिए। ALGEBRA जैसे ही खत्म होगा तो ALGEBRA का एक टॉपिक वाइज टेस्ट होगा। और याद रखिए जितने भी टेस्ट हैं कंप्यूटर के, मैथ्स के, मॉक के, एलआर के, वो सब ऐप पर होंगे और टेस्ट पेपर का एनालिसिस भी ऐप पर होगा। पर जो क्लासेस हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगी। तो आपने अभी ज्वाइन नहीं किया तो कर सकते हैं, क्योंकि उसमें कुछ स्पेशल क्लासेस भी आपको मिलेंगी टाइमली। अब आपका कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, और नहीं हो तो बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करिए, बिल्कुल भी टाइम आपको बहुत लिमिटेड है, बहुत ज्यादा पढ़ाई करिए। कल मैं एलआर के ब्लड रिलेशन की क्लास लूंगा, अक्सर उसमें डाउट होता है बच्चों को, तो कुछ टॉपिक बीच बीच में मैथ्स के साथ साथ एलआर भी करते चलेंगे। पहला टारगेट है ALGEBRA कवर करना, जैसे ही ALGEBRA कवर होगा उसके बाद, ALGEBRA के बाद फिर आपको ट्रिग्नोमेट्री कैलकुलस करना। Thank you. जो ये अवार्ड मिला है ये पिछले साल के रिजल्ट को देखते हुए मिला है। पहले स्टेट गवर्नमेंट में, जैसे एमपी से बिलोंग करता हूं मैं, तो एमपी के हायर एजुकेशन मिनिस्टर से मिला, और फिर जो कल अवार्ड मिला वो दिल्ली में सेंट्रल मिनिस्टर से मिला, जो आप लोगों ने देखा होगा, क्योंकि इस बार इम्पीटस के सबसे बेस्ट रिजल्ट हैं और ऐसे ही रिजल्ट इस साल भी आए, इसलिए आप अपनी तरफ से मेहनत करिए। पिछले साल हर तरह के कोर्स के बच्चों ने रिजल्ट दिया है, चाहे वो रेगुलर कोर्स हो, ऑनलाइन हो, टेस्ट सीरीज हो या मैजिकल कोर्स। रिजल्ट आपको देना है, आपने जो मेहनत की है उसको पॉजिटिव डायरेक्शन में ले जाएं। स्पीड प्रैक्टिस से आएगी, राइट ऑफ सिलेक्शन क्वेश्चन करिए। अगर स्कोर कम आ रहा है तो अभी कम से कम एक महीने स्कोर से ज्यादा टॉपिक पे कमांड करने की कोशिश करिए। देखिए आपने ऋतिक जो क्वेश्चन पूछा, अब मैं आपके क्वेश्चन के जवाब दे रहा हूं कि NIMCET 23 में एससी एसटी वालों को सेंटर सर्टिफिकेट लगाना है या स्टेट लेवल वाला। अब सुनिए, अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट जो होता है, सुन लीजिए पहले कि नंबर वन ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है वो सेंट्रल का लगाना है, उसमें दिया है परफॉर्मा। ईडब्ल्यूएस का है वो भी आपको सेंट्रल का सर्टिफिकेट लगाना है। एससी एसटी का बेटा एक ही बार बनता है, तो जो आपका बना हुआ होगा बनता स्टेट से ही है, पर उसमें लिखा होता है, उसका प्रोफॉर्मा देखिए आपके पास कौन सा है वो देखिए। अगर आपके पास सेंट्रल का है वो लगाइए, नहीं है स्टेट का लगा दीजिए। मान लीजिए एक सेवा, मान लीजिए एक सेवा, क्योंकि एससी एसटी का आपने लगा दिया, मान लीजिए कि अगर आपका वो सर्टिफिकेट उन्होंने कंसीडर नहीं किया तो आप किसी भी कंडीशन में फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, आप एज अ जनरल काउंट होंगे। तो आपको निमसेट के प्रोफॉर्मा में दिया हुआ है, और जिसके क्वेश्चन का जवाब दे दूं वो फिर से दोबारा क्वेश्चन नहीं पूछे। चंदन दास आप पूछे बीसीए कब से होगा, इसका क्या मतलब है मैं समझ नहीं पाया, ठीक है ना, तो आप मुझे अलग से मैसेज करिएगा।
देखिए एच हैदराबाद यूनिवर्सिटी, ठीक है, जब आप एचयू पूछते हैं, आईपीयू पूछते हैं या कोई भी इन द, है ना, इसके एडमिशन निमसेट से नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे भाई? निमसेट से ही होंगे, पर ये निमसेट नहीं बताएगा। जब एचयू अपना फॉर्म निकालेगा तो वो लिखेगा कि निमसेट का रिजल्ट कंसीडर करेगा सीयूटी, आईपीयू अपना फॉर्म निकालेगा वो लिखेगा। तो कोई भी एग्जाम, जैसे निमसेट तो अपना एक एग्जाम हो गया और वो आपको एक स्कोर कार्ड दे देगा। अब हैदराबाद यूनिवर्सिटी को निमसेट के थ्रू लेना तो वो अपने फॉर्म में लिखेगा कि आपको निमसेट के स्कोर के अकॉर्डिंग कंसीडर करेंगे। ऐसे अभी कुछ बच्चे पूछे थे कि आईजीटीयू गर्ल्स वुमेन कॉलेज का सीयूटी के थ्रू होगा कि नहीं, तो जब तक सीयूटी का नोटिफिकेशन नहीं आएगा ना मैं कुछ बोल सकता हूं ना आप कुछ उसके लिए परेशान हो। कल भी इवनिंग में क्लास होगी ब्लड रिलेशन की। थ्री इंटू टू के मैट्रिक्स में क्या दिक्कत है मैं समझ नहीं पाया। देखो सागर, आपने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा है कि अगर मैं स्टेट लेवल का ओबीसी सर्टिफिकेट लगा दूं तो चलेगा कि नहीं। देखिए आप स्टेट लेवल का लगा दीजिए, कोई बात नहीं, चलेगा कि नहीं ये मैं नहीं, ये एनआईटी जमशेदपुर डिसाइड करेगा, ठीक है। चांसेस कम है चलने के, पर लगा दो। अगर वो आपको हो सकता है करेक्शन विंडो के समय बोले सही लगा दो, उस समय सही लगा देना, नहीं हो सही तो वो आपको जनरल कैंडिडेट काउंट कर लेंगे। कोई भी चीज अगर देखिए पांच चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, जो चेंज नहीं होगी बाद में भी। आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल, ठीक है ना। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो कभी भी, और जेंडर, ये कभी भी चेंज नहीं होगा। अब रहा सवाल कि आपको टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट लगानी है और ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर की अगर कंप्लीट है तो, और अगर अपेयरिंग है तो आपको कॉलेज में जाके एक अपेयरिंग सर्टिफिकेट कि आप उस कॉलेज के रेगुलर स्टूडेंट हैं, बस इतना ही तो लगाना है। इस बार उन्होंने कुछ नहीं मांगा। अब मान लीजिए आप ओबीसी का सर्टिफिकेट लगाते हैं और वो स्टेट लेवल का है, क्या होगा? मान लीजिए उन्होंने कंसीडर नहीं किया तो कैंसिल हो जाएगा, कर लिया तो ठीक है, या करेक्शन विंडो में ओपन करेंगे, पर क्या होगा इस पे आप ध्यान रखिए, कुछ कह नहीं सकते। तो हर वो बच्चा अगर कोई सर्टिफिकेट लगा रहा हो कैटेगरी का और अगर वो अप टू द मार्क नहीं है तो हो सकता है वो सर्टिफिकेट रिजेक्ट हो जाए, तो उससे आपका फॉर्म नहीं, आप जनरल कैंडिडेट में काउंट होंगे। देखो ओरिजिनल और नॉन ओरिजिनल क्या होता है मैं कभी समझ नहीं पाता। इम्पीटस में बीसीए के एडमिशन जुलाई से स्टार्ट होंगे बेटा। क्वेश्चन की प्रैक्टिस जो आपके पास बुक है उसी से करिए। नहीं, फी में कंसेशन नहीं मिलता, फी कंसेशन नहीं होता, फी में केवल एससी और एसटी वालों को होता है, और ओबीसी में डिपेंड करता है कि आपका स्टेट उसको देता है कि नहीं। फी को लेके आप ध्यान छोड़ दीजिए अभी बात। हाँ, मैं ये बोल सकता हूं कि इन सर्टिफिकेट से आपकी थोड़ी ज्यादा रैंक पे भी कॉलेज मिल सकता है। तो जुलाई से होगा बेटा बीसीए का बैच।
हाँ बिल्कुल सही है भाई, अगर आप फॉर्म भरते समय, फॉर्म फिलिंग के समय मान लीजिए एससी, एसटी या ओबीसी, कई बच्चों ने मुझसे पूछा या ईडब्ल्यूएस नहीं लगा रहे तो आप जनरल में ही काउंट होंगे। ऐसा थोड़ी होता है कि रिजल्ट के समय आप बोलो मैं एससी हूं दिखा दो। एक बार रिजल्ट पब्लिश हो गया तो चेंज नहीं होता। तो फॉर्म फिलिंग के समय आपको अपना करेक्ट सर्टिफिकेट लगाना है, और स्पेशली ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों को तो ये भी ध्यान रखना है, ईडब्ल्यूएस वालों को, कि 1 अप्रैल 2022 के बाद होना चाहिए। जब से फॉर्म आया, बार बार बोल रहा हूं, 10 अप्रैल लास्ट डेट है, अभी भी बनवा लो। पर मुझसे आज भी बच्चा ये बोलता है कि सर हमारे पास पुराना है, चल जाएगा क्या? अरे भाई मुझे नहीं देना है आपको, आपको कहीं और देना, चल जाएगा का क्या मतलब होता है? 10 दिन में सर्टिफिकेट बनता है। आज भी अगर कोई बच्चा बनवाना चाहे तो 10 अप्रैल लास्ट डेट है, आज से भी 15-25 दिन है, कोशिश करोगे तो बन जाएगा। ये करो कि बनवा लें, ये मत बोलो चल जाएगा, क्योंकि नहीं चलेगा तो कौन आपका नहीं चलेगा। आप एक बात ध्यान रखिए, कोई भी सर्टिफिकेट अगर अप टू द मार्क नहीं है तो as a general candidate count होंगे, बाद में रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। प्रतीक सर बेटा कहाँ है? प्रतीक सर यही है, जब आप आओगे तो आपको वो मिलेंगे। एससी का सर्टिफिकेट आपको स्टेट लेवल का और सेंट्रल का अगर आपके पास है तो आप सेंट्रल का ही लगाएंगे। देखिए फिर आप वही बात करते हैं, आप निमसेट की प्रोस्पेक्टस खोलिए, ठीक है, उसमें एक प्रोफार्मा दिया है ओबीसी का, ईडब्ल्यूएस का, एससी का, एसटी का, पीडब्ल्यूडी का। उस प्रोफार्मा से आपका सर्टिफिकेट मैच करता है कि नहीं वो देखिए, करता है तो आपका कंसीडर होगा, नहीं करता इसका मतलब आपको सही बनवाना पड़ेगा। और एससी एसटी का सर्टिफिकेट हर साल नहीं बनता, ये 20 साल के लिए एक बार बन चुका होगा। भैया डॉक्यूमेंट डिजी लॉकर से करो या स्कैन करके करो, कर सकते हो। आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे सबसे पहले डॉक्यूमेंट का एक प्रिंट निकालिए, जैसे एससी के सर्टिफिकेट है या टेंथ ट्वेल्थ की, और उस पर अपने साइन करिए और फिर उसको स्कैन करके अपलोड करना है। तो डिजी लॉकर, मतलब कभी कभी आप ऐसे क्वेश्चन पूछते हो कि ऐसा लगता है निमसेट आप बस फॉर्म भरने के लिए कर रहे हो, सिलेक्शन के लिए नहीं कर रहे हो। एक ग्रेजुएट लेवल के बच्चे हो, थोड़ी समझदारी से उसके पहले इंफॉर्मेशन बुलेटिन को पढ़िए। जैसे किसी एक बच्चे ने मुझे वीडियो भेजा कि सर वो किसी कोई कोचिंग वाला बोला है कि वो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का पुराना भी चल जाएगा। मैंने कहा मुझसे क्यों पूछा, फिर उन्हीं की बात सुन लो। उसमें क्लियरली लिखा है कि 1 अप्रैल 2022 के बाद होना चाहिए, मतलब वही होगा। तो आप लोग इधर उधर भटकते रहते हो। कुछ बच्चे की सर वो लिखा हुआ ट्वेल्थ मैथ्स, मैं बताता हूं ये तो बिल्कुल लेटेस्ट बात है, ट्वेल्थ मैथ्स या बीएस बीसीए और बीएससी में One year maths, one semester maths या स्टेटिस्टिक्स होना चाहिए सर, ऐसा लिखा। और मैंने कहा ये अनऑफिशियल वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे सालों से पिछले तीन चार साल पहले था ट्वेल्थ मैथ्स या फिर स्टेटिस्टिक्स मैथ्स एक सेमेस्टर। अब उन्होंने रूल बदल दिया, ट्वेल्थ मैथ्स हो ना हो कोई दिक्कत नहीं, ग्रेजुएशन लेवल पे आपका वन सेमेस्टर मैथ्स या स्टेटिस्टिक्स होना चाहिए। तो अगर मैथ्स या स्टेटिस्टिक्स आपकी मार्कशीट में लिखा आता है तो आप निमसेट के लिए एलिजिबल हैं, नहीं तो आप अभी नहीं दे पाएंगे। बाकी उन्होंने इस बार बीए वाले बच्चों को भी अलाउ कर दिया, बीकॉम को भी कर दिया। तो रूल हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट पे पढ़िए। तो निमसेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहले इंफॉर्मेशन बुलेटिन को डाउन करिए, प्रॉपरली पढ़िए। अभी 10 अप्रैल डेट है, भरने की जल्दी मत करिए, पहले रूल्स रेगुलेशन पढ़िए, क्या क्या है क्या क्या नहीं है, अकॉर्डिंग टू फॉर्म फिल करिए। अरे भैया राकेश जी, आप आप एक बात समझ लीजिए, अगर आपने अभी एक सर्टिफिकेट बनवाया मान लो, और आपका सर्टिफिकेट बना 25 मार्च 2023 का, बिल्कुल ठीक है, 1 अप्रैल के बाद फिर बनवाना पड़ेगा तो बनवा लेना ना। अगर आप बेनिफिट लेना चाहते हो रिजर्वेशन का तो दो बार सर्टिफिकेट बनवा लो, नहीं लेना चाहते लीव कर दो, जनरल में जाओ, बात खत्म हो गई। एक छोटा सा लॉजिक है कि वो बोलते हैं आपसे कि आप एक अप्रैल दो हजार एक अप्रैल 2022 के बाद का कभी भी लगा दें, अगर आप 31 मार्च 2023 तक का लगा रहे हैं तो आपको 1 अप्रैल के बाद फिर बनवाना पड़ेगा। तो जैसे अभी बन रहा 10 दिन बाद फिर बन जाएगा, क्योंकि सर्टिफिकेट की वैलिडिटी मार्च टू मार्च होती है। तो कुछ तो मैं कह रहा हूं ना, कई जगह पे आप लोग बिल्कुल भी ब्रेन यूज नहीं करते कि भाई जो बोला जा रहा है उसके हिसाब से हम बात करें, जो बोला गया अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे तो क्या होगा, जैसे कई बच्चे भटकते हैं, बाद में परेशान होते हैं, उल्टा पुल्टा सर्टिफिकेट लगा देते हैं, फिर वो बोलते हैं नहीं होगा। भाई आप या तो एक मान लो कि मैं जो लगा रहा हूं अगर वो गलत हुआ तो मैं जनरल में काउंट होऊंगा, रिजर्वेशन का फायदा लेना तो जो बोला जा रहा है वो करिए, या 10 अप्रैल लास्ट डेट है, आपको ये लगता है भाई दो बार नहीं बनवा सकते, मत बनवाओ, 1 अप्रैल 2023 के बाद बनवा लेना, अगर एक आध हफ्ते में बन जाता है तो ठीक है, दो बार नहीं बनवाना पड़ेगा। आपकी मुसीबत अभी से दो बार की, आपकी आपको ये नहीं लग रहा कि मैं पढ़ाई कर लूं, निमसेट निकलेगा तो ये सर्टिफिकेट का फायदा, नहीं तो कोई फायदा नहीं है। दो बार बनवाओ या 10 बार, निमसेट के रिजल्ट के बाद भी बनवा सकते हो, पर पहले निमसेट क्रैक करने की चिंता करो और सही डायरेक्शन में पढ़ो। ओके चंदन बेटा, भैया हर सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा होता है कि वो सेंट्रल का है या स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है। एक बात मैं आपको एक वर्ड बोल रहा हूं, एक अप्रैल 2022 के बाद से लेके कोई भी सर्टिफिकेट, अब अभी अभी मान लो आपका अक्टूबर का है ना, ये उसके बाद ही आएगा ना, अक्टूबर नवंबर चलेगा। एक ही चीज जब मैं बता देता हूं फिर आप वही कंटिन्यूअसली पूछते हो, तो उससे मुझे लगता है कि कहीं मतलब यही मैथ्स के समय करते हो। इसके बाद का अच्छा उसमें लिखा भी होता है सेंट्रल या स्टेट, वो देख लीजिए आपको क्लियर दिख जाएगा। तो उसको चेक करो, प्रॉपरली करो। अभी 10 अप्रैल डेट है, टाइम है ना, तो एक बार समझो उसको। बीएससी के बाद एमसीए कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, और बीएससी वाले बच्चे ही करते हैं। लास्ट ईयर के मैजिकल के मैथ्स वाले कोर्स के वीडियो अपडेट करवा दिए हैं, बाकी जान करके रोके हुए हैं। कुछ कारण है कि अभी जो चीज पढ़ाई जिस ऑर्डर में आपको पढ़ने के लिए बोला जाए वो पढ़ो। एक होता यह कि बच्चा सोचता सब आ जाए, आप 50 दिन का खाना एक साथ नहीं खा सकते हो ना, वैसे ही है कि जो काम के वीडियो वो अपलोड कर दिए, उससे पढ़िए। मधु अब आपका क्या क्वेश्चन है? नंबर बेटा आपको मैंने कई बार दिया हुआ है, आप लोग नंबर ये लिख लीजिए, ये नंबर दिए हुए हैं बेटा नंबर, और फोन करने की जगह आप मैसेज करिएगा। ये नंबर लिख दिए मैंने, शिवम सर को कर सकते हैं। हरियन से क्वेश्चन नहीं आए थे, मैथ्स से आए थे, याद रखना क्वेश्चन बुक से नहीं आते, मैथ्स के आते हैं। आयुष पाल एससी सर्टिफिकेट ही डालना पड़ेगा, कोई नंबर नहीं डाल सकते। चलिए अब मैं सेशन एंड कर रहा हूं, बाकी की बातें मैं आपके साथ कल की क्लास में करूंगा। आपके जो क्वेश्चन थे उनके मैंने जवाब दिए, बाकी कल क्लास के एंड में बेटा फिर बात करते हैं। अभी मॉक पेपर भी बढ़ने चालू होंगे आपके पास धीरे धीरे। प्रियांश बीएससी के बाद एमसीए कर सकते हैं, बस आपका वन सेमेस्टर मैथ्स होना चाहिए। जिनका फिफ्थ सेमेस्टर हो गया है या फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर जिनका चल रहा है वो एलिजिबल है। एमसीए की तैयारी करने के लिए आपके पास डिपेंड करता है कि आपका लेवल क्या है मधु। अगर आपका लेवल अच्छा है तो मैजिकल कोर्स हेल्प कर देगा, नहीं तो फास्टेक कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। नंबर दिए हुए हैं, इस पर मैसेज करिए तो प्रॉपर कोर्स ज्वाइन करके पढ़ाई कर सकते हैं आप लोग। आपका क्या क्वेश्चन है सोनम? फिर से लिखिए आपका क्वेश्चन।
बेटा मॉक में न्यू और ओल्ड छोड़ दीजिए, आप नंबर पे ध्यान दीजिए, है ना, क्योंकि पेपर मैं बनाता हूं, कैसे बनाने हैं, न्यू क्वेश्चन ओल्ड क्वेश्चन से मतलब नहीं। अगर आप ओल्ड क्वेश्चन में भी स्कोर नहीं कर रहे हैं तो न्यू में कैसे करने लगेंगे, जरा सोचिए थोड़ा। अपने मेरे हिसाब से चलने दीजिए चीजें आपका, अगर आपके पास आपके हिसाब से चलेंगी ना तो वही होगा जो आप सोच नहीं सकते, इसलिए आप अपने हिसाब से नहीं, मेरे हिसाब से जो चल रहा है चलने दीजिए। टेस्ट सीरीज की ऑलरेडी फी बहुत कम है, मैजिकल कोर्स की फी नहीं के बराबर है। लाइव क्लासेस सोनम आपकी यहां पर हो रही हैं, ये जो लाइव मैजिकल कोर्स की के साथ समझिए क्या है, जो क्लासेस हैं वो यूट्यूब पे होंगी, जो टेस्ट हैं वो ऐप पर होंगे, टेस्ट पर ऐप पर होंगे, जो कंप्यूटर का टेस्ट है वो भी ऐप पर होगा, कुछ स्पेशल क्लासेस हैं वो भी ऐप पर होंगी, और जो टेस्ट पेपर के सॉल्यूशन है वो भी ऐप पे होंगे। जैसे पिछले पेपर का सॉल्यूशन ऐप पर ऑलरेडी आ गया, इस पेपर इस, इस वाले पेपर का सॉल्यूशन ऐप पर आएगा, तो दो कॉम्बिनेशन में ये कोर्स चलेगा, ध्यान रखिए। और ऐप पर भी क्लासेस डली हुई हैं पिछली वाली, वो देख लो आप। एक सेमेस्टर में बैक है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, केवल सेवन फिफ्टी रुपीज फी है उसकी, और उसमें इतना कंटेंट है जो अभी आप जब करोगे तो समझ में जाएगा। अब आलोक आपने लिखा पिछले में 167 मार्क्स से 288 मार्क्स, इसको बढ़ाने की कोशिश करिए, बैक से कोई प्रॉब्लम नहीं है अभिषेक। चलिए अब मैं सेशन एंड कर रहा हूं, अब आप लोग अपनी पढ़ाई करिए। बेटा एक तरफ आप लोग सोचते हो कि हम एनआईटी में जाके पढ़ाई करें, ठीक है, ये जो मैंने मैजिकल की फी भी रखी है वो डेटा हैंडलिंग चार्ज है, वो वो है, है ना। एक तरफ आप सोचते हो मैं एनआईटी जाऊं, एनआईटी में जाऊं तो सबसे बेस्ट जॉब लूं। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको जब जॉब मिल रहा होगा तीस लाख का और एक मान रहा होगा पांच लाख का, जब आप पांच लाख वाले जॉब पे जाएंगे, आप लाइफ में चाहे तो सब कुछ बेस्ट हो, है ना। आप अगर मोबाइल खरीदने जाओगे तो सबसे अच्छा मोबाइल खरीदोगे, जो आपकी कंडीशन है उसमें सबसे अच्छा। अगर आप कपड़े खरीदने जाओगे तो सबसे अच्छा, पर जैसी बुक्स और पढ़ाई की बात आती है सारी कंजूसी वहां निकाल लेते हैं हम कि यहां पे कैसे हम कम कर लें, जिससे पूरा जीवन बनने वाला होता है वहां बचाते हो, और जो फालतू के एक्सपेंसेस हैं उन पे आप कितना भी कर सकते हो। मोबाइल आप अभी अगर पांच सौ रुपए वाला बिल्कुल बेसिक भी ले लोगे ना, हजार रुपए वाला या बिल्कुल बेसिक स्मार्टफोन, वो भी काम आ जाएगा, पर उसमें आप चाहते हो कि सबसे स्मार्ट हो, सबसे महंगा। मैंने देखा बच्चों को, वो आप उसमें कंप्रोमाइज नहीं करते, कपड़े खरीदने में कंप्रोमाइज नहीं करते, जूते में, कहीं घूमने में, सब जगह कंप्रोमाइज नहीं होगा। केवल पढ़ाई और पढ़ाई से रिलेटेड फी में ही कंप्रोमाइज क्यों पता नहीं। ये एटीट्यूड कभी भी अच्छा नहीं है। और अगर आप इस एटीट्यूड वाले हो तो फिर ये भी बताओ मुझे कि अगर मैं आपसे बोलूं कि एक साल आपको कंपनी कोई सैलरी नहीं देगी, ऐसी कर लो, करोगे क्या आप जॉब? नहीं करोगे।
तो जब जीवन में सब अच्छा चाहते हो तो अच्छा करने की कोशिश करो। ये कोर्स जो है मैजिकल, ये उन सभी बच्चों के लिए है, इसमें हम इसीलिए इतनी कम फी रखते हैं कि हर बच्चा इसको ज्वाइन कर पाए। ट्रिकी क्वेश्चंस को करने की बेटा कोशिश करो, मैं एनालिसिस देता हूं, उस पर ध्यान दो। रीजनिंग को डिटेल में पढ़ने के लिए मैथ्स अच्छी कर लो और आर एस अग्रवाल की बुक कर लो। चलिए अब सेशन एंड कर रहा हूं। प्राइमरी अगर मैथ्स वीक है तो बेटा आप रेगुलर कोर्स ज्वाइन करो, हैप्पी। बीएससी हो या बीसीए हो, सिक्सटी परसेंट आपके होना चाहिए ओवरऑल बेटा, ठीक है। चलो आप सेशन एंड कर रहा हूं, बाकी की बातें कल। अंडरटेकिंग नाम की कोई चीज नहीं है, अंडरटेकिंग नाम की कोई चीज नहीं है। अंडरटेकिंग का मतलब होता है आप जो सर्टिफिकेट दे रहे हैं वो अगर करेक्ट हुए तो ठीक, नहीं तो आपको जनरल में काउंट होंगे।